YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस देश के पीएम नरेंद्र मोदी के पिच पर खेलते हुए उन्हीं को मात देने की कोशिशों में जुट चुकी है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी अपनी सियासी जमीन को मजबूत करने के लिए, सामाजिक संतुलन को साधने के लिए सोशल इंजीनियरिंग के जरिए रणनीति बनाने की कवायद में हैं। संविधान बचाओ अभियान के तहत दलितों का भरोसा जीतने की कोशिशें की जा रही हैं। अब कांग्रेस ओबीसी समाज के बीच अपनी पकड़ मजबूत करने के प्रयास कर रही है। इसी कवायद में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी आज देश की राजधानी दिल्ली में ओबीसी सम्मेलन उनकी ओर से बुलाया गया और कोशिश ये की गई कि एक वर्ग विशेष को अपने साथ जोड़ा जाए। इसी पर हम चर्चा करेंगे, बहस करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको सुनवा देते हैं कि राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा तालकटोरा स्टेडियम में।
कर्जा माफ होगा तो पंद्रह लोगों का, किसान आत्महत्या करेंगे, रोएंगे, चिल्लाएंगे, उनके बच्चे मरेंगे, मगर कर्जा माफी उनकी नहीं होने वाली। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री कहते हैं कि हिंदुस्तान में स्किल्स की कमी है, जानकारी की कमी है, हमें युवाओं को जानकारी और स्किल्स देनी है। यह सरासर झूठ है। हिंदुस्तान में कोई स्किल्स की कमी नहीं है। ओबीसी वर्ग में स्किल्स भरी हुई है, जहां देखो जहां देखो भरा हुआ है। सच्चाई यह है कि आप में जो हुनर है उसका आदर नहीं है। ये कौन सी शक्ति है जो हुनर को और रिवॉर्ड को, फायदे को अलग करती है? ये शक्ति का नाम आर एस एस है। और आज ये आपको बांटने में लगे हुए हैं। आज इनका लक्ष्य है कि पूरा का पूरा ओबीसी वर्ग चित्रों में बढ़ जाए, अलग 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 हो जाए कि ये अपनी मांग नहीं रख पाए। हम आपको राजनीति में लाना चाहते हैं और हम आपको बस की चाबी देना चाहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर हिंदुस्तान को आगे ले जाना है तो पचास साठ प्रतिशत आबादी पचास साठ प्रतिशत आबादी की इज्जत करनी पड़ेगी, बैंक के दरवाजे उनके लिए खोलने पड़ेंगे और उनको और उनकी शक्ति को आगे बढ़ाना पड़ेगा।
तो राहुल गांधी को आपने सुना, एक चीज तो साफ हो जाती है कि दो हज़ार उन्नीस के जो चुनाव होंगे वो मुद्दों से दूर होंगे।
राजनीतिक समीकरण साधे जाएंगे, संतुलन पूरा ध्यान में रखा जाएगा। इसी के तहत राहुल गांधी की ओर से यह सम्मेलन बुलाया गया, संबोधित किया गया। जमकर पीएम नरेंद्र मोदी पर और केंद्र की मोदी सरकार पर जुबानी वार किए गए, लेकिन कितना फायदा कितना नुकसान रखेगा कौन सी पार्टी को जातिगत लिहाज से? ओबीसी वोट बैंक को रिझा पाना क्या कांग्रेस के लिए बेहद आसान होगा या मुश्किल रखेगा? क्योंकि ओबीसी बैंक कांग्रेस का स्वाभाविक तौर पर माना नहीं जाता रहा है, लेकिन फिलहाल जो कवायद छेड़ी गई है वो कितनी कामयाब रखेगी, इसको लेकर चर्चा करेंगे एक खास पैनल के साथ। बीजेपी से हमारे साथ नीलम चौधरी जी हैं, बहुत स्वागत है आपका। कांग्रेस से प्रवक्ता हमारे साथ बालमुकुंद शर्मा जी हैं, आपका भी बहुत स्वागत है। इनेलो से प्रवक्ता प्रवीण अत्री साहब हमारे साथ हैं, स्वागत है आपका। और वरिष्ठ पत्रकार राजेंद्र सिंह जादौन साहब, साथ ही राजीव रंजन रॉय हमारे साथ हैं, सभी का स्वागत है। नीलम जी, क्या लगता है कांग्रेस की ओर से जो सम्मेलन बुलाया गया, क्या बीजेपी के लिए चुनौती हो सकता है दो हज़ार उन्नीस के लिहाज से कि ओबीसी वोट बैंक को अगर कांग्रेस रिझा पाए?
देखिए, जब भी राहुल गांधी जी छुट्टियां मना के आते हैं तो कांग्रेस उनके लिए एक स्पीच लिख के रख देती है और मोबाइल में से देख के वो पढ़ के बोल देते हैं।
जी
अब देखिए, जैसे इन्होंने अभी एक बात कही थी कि हमारा जो ओबीसी वर्ग है उसके बारे में इन्होंने कमेंट किया था, और जो हमारा स्किल स्किल फॉर ऑल है, इस डेवलपमेंट की जो एक प्रोसेस हमने स्टार्ट किया है मेक इन इंडिया, उसका मजाक उड़ा रहे थे बेसिकली।
हम्म हम्म
एक आप चीज़ देखिए, हमारे ये तो एक ऑन रिकॉर्ड है कि जो हमारे एक्सपोर्ट में कमी है पिछले काफ़ी सालों से जो आ रही है, उसका एक रीज़न ये है कि हमारे यहाँ स्किल्ड जो कर्मचारी हैं वो नहीं है।
जी
इसका मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। <clears throat> China में और इंडिया में जो सैलरी है एक आम कर्मचारी की वो बराबर है, लेकिन चाइनीज़ जो कर्मचारी है वो हमारे से डबल प्रोडक्शन करता है, जिसकी वजह से जब उनका सामान मार्केट में बिकता है तो वो सस्ते दामों पर बिक जाता है।
हम्म
तो हमारे इंडियन जो हमारे जो लेबर है और जो चाइनीज़ लेबर है, इक्वल पे के बावजूद भी उनकी प्रोडक्शन हमारे से डबल होती है।
हम्म
उसका रीज़न क्या है कि हमारे यहाँ मेहनत तो करते हैं, लेकिन जो एक स्किल्ड होती है, एक जो टारगेट ओरिएंटेड आपके पास स्किल होनी चाहिए, उसकी कमी है।
हम्म
और इसीलिए जो स्किल फॉर ऑल, इसके लिए हम स्किल यूनिवर्सिटी भी खोल रहे हैं और उनको प्रोग्राम्स भी चलते रहते हैं।
ठीक है, आप उसको आप उसको डिफेंड करेंगे अपनी कोशिशों को जो भी कवायद आप लोगों की ओर से की गई है, लेकिन ओबीसी वोट बैंक को बचा पाना बीजेपी के लिए और कांग्रेस के लिए रिझा पाना, ये जो कवायद छेड़ी गई है, बालमुकुंद शर्मा जी, क्या लगता है कामयाब हो पाएंगे आप लोग?
जी जी सिर्फ एक पॉइंट था।
नहीं, कामयाब ही है कांग्रेस। इस तरीके का बंटवारा जैसे आप देख रहे हो ऐसा नहीं करती। ये तो जासूसों की पार्टी अभी भी कह रहे थे कि कांग्रेस, राहुल गांधी जब आते हैं कौन कहाँ जाता है, कौन क्या करता है, महिलाओं की जासूसी करते हैं।
तो ज्यादा तो छुट्टियां ही मनाते हैं वो।
छुट्टियां आप ये देखिए ना, आप व्यक्तिगत जीवन में झांकने की कोशिश करते हैं।
नहीं नहीं, अब व्यक्तिगत जीवन से हमें क्या लेना, वो तो आपकी जिम्मेदारी है।
ये राज हमारे आपके प्रधानमंत्री, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जासूसी कराते हैं।
हमारे तो राष्ट्रीय अध्यक्ष कभी भी छुट्टी नहीं करते, वो तो लगातार काम करते रहते हैं।
ये जासूसियों जासूसों की जासूसों की पार्टी होगी, कौन कहाँ जाता है और फिर कब आता है।
आप तो नई नई चीजें ढूंढते रहते हैं, कोई मुद्दा नहीं मिलता है, इसीलिए तो आपने सम्मेलन बुलाया।
देखिए दो चीजें,
ऑलरेडी ऑलरेडी आप लोगों ने बेसिकली किया क्या आज तक, आप ये बताएं ना, आप ये बताएं आज तक क्या किया?
सम्मेलन आज तक हिंदुस्तान की आज़ादी से आज तक दो दो बंटवा दो चीजों के बंटवारे होते हैं।
वो और वो आपने किया आज तक?
आर्थिक तो सुनिए ना, सुनिए ना आप, आर्थिक तौर पर जो लोग समृद्ध हो जाते हैं उनके बारे में चिंता करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है।
जी आप बताएं, वो ये डिफरेंस क्यों आया? आप लोग गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ का नारा कितने सालों तक लगाया, आपने कभी कुछ किया उनके लिए?
अरे आप
हमारा जो एक उनके लिए है जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उठाने के जो हमने जो तरीके किए हैं, आपने आज तक कुछ नहीं किया।
मैडम जी, ये जो बीस पेपर, ये जो बीस कागज आप लेके आए हो ना, आप लोग कागजों में रहोगे,
हमने उनके लिए घर, उनके बिजली, आप मेरे कागजों की नहीं, आप उसकी चिंता
चलिए जवाब
आप लोग
ना करें, आप उसकी चिंता ना करें,
जवाब आने दीजिए।
बोलने तो दें।
आपने आज तक कुछ नहीं किया है।
नीलम जी सुनिए सुनिए सुनिए,
हम तो यहाँ भी महिलाओं का सम्मान करते हैं, बोल हम वो जो वो लोग महिलाओं की जासूसी करते हैं, हम महिलाओं का सम्मान करते हैं।
नहीं नहीं, आप उसको कंसिडर ना करें, आप अपनी बात रखें, आप अपनी बात रखें।
मेरा भी समय मैंने इनको दे दिया, आपका
नहीं नहीं,
बालमुकुंद शर्मा जी
पता इनको है नहीं कुछ।
आप अपनी बात रखें ना, अगर आपके पास पॉइंट्स है तो
आप देखिए, आपको समय इनको देने की जरूरत नहीं होगी, आप बात
तो मैं
कोई जरूरत नहीं है,
का जवाब दीजिए, बात का जवाब दीजिए।
ये कह रहा हूं, आप चीजों को समझिए। ये बंटवारे प्रजातांत्रिक व्यवस्था में अपनी बात कहने का, देश देश की जब आजादी हुई, संविधान लिखा गया, बोलने की आजादी, बात रखने की स्वतंत्रता, उसके अंदर ये महत्वपूर्ण अंग है।
मैं कभी उसका बेनिफिट नहीं लेती। जी,
प्रजातंत्र में प्रजातंत्र है क्या चीज?
हम्म
प्रजातंत्र में कुछ कमियां रह जाती हैं काम करने में, और जो दूसरे लोग काम कर रहे होते हैं उसके अंदर देखना आता है कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं।
प्रजातंत्र में कमियां नहीं रहती, जो रूलर्स होते हैं वो कमियां छोड़ते हैं।
सुनिए ना आप, सुनिए ना।
जी आप सही,
अरे रूलर, आपने तो तीन बार तो ये प्रदेश जलाया है, आप कर क्या रहे हैं?
अरे आप अपनी बात बताइए ना, आपके आप लोगों के टाइम में कितने कांड हुए, मिर्चपुर कांड हुआ कर,
आप आप ये तीन बार तो मिलिट्री हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में आज तक एक छोटे प्रदेश में जिसकी आबादी दो परसेंट है, तीन बार तो मिलिट्री बुला दिया आपने, और आप आप भी बंटवारे की राजनीति कर, ये
सर
तो ये ये जला थोड़ा
क्या क्या
टॉपिक पर आएंगे।
ये आप लोग ही तो कर रहे हैं।
आप कर रहे हो? ये संपर्क फोर अभियान क्या छेड़ रहे हो आप?
आप सब अभियान हम सबसे मिलने के लिए, हमारी आपके पास उसका कोई तोड़ नहीं,
आपने क्या स्वरूप क्या है? आप आपकी कोई दुकान ही नहीं है, आपकी दुकानदारी खत्म हो चुकी है, आप बात
देखिए चर्चा की
आप कितने घटिया शब्दों का
सुनते ही नहीं, दूसरे
शुरुआत है।
इस्तेमाल करते हैं।
को बोलने नहीं देते।
बालमुकुंद शर्मा जी, नीलम
जी
राहुल जी ने जो कहा
जी प्लीज सर, चर्चा की शुरुआत है, दिशा में
जी
दिशा में आप
चलिए, विषय पर चलिए, रिक्वेस्ट है।
जी, दिशा को लेके चले।
तो थोड़ा चुप सुनते लेना जी मैडम जी।
हम्म
जी आप कहें, गलत कहेंगे तो मैं बीच में बोलूंगी।
राजीव राहुल जी ने राहुल जी ने वो बाद में बोल लेना, समय आपके पास है, वो चार लोग और बोलने वाले हैं।
जी नहीं नहीं, कोई बात नहीं जी, आप कहें।
आप पहले आधा घंटा बोल लो कि कुछ आपने इन चार साल में किया हो उसका विवरण दे दो आप।
बालमुकुंद शर्मा जी इस बात का जवाब दीजिए कि क्या
हाँ मैं, मैं ठीक है, मैं बोल देती हूँ जी।
मैं दे मकसद देखिए, प्रजातांत्रिक व्यवस्था में पर
मकसद क्या है आप लोगों का, कितना फायदा हो सकता है, क्या O B C वोट बैंक कांग्रेस पर विश्वास कर सकता है? सीधा जवाब दीजिए इस बात का।
देखिए प्रजातांत्रिक व्यवस्था में सभी चीजों को एकीकृत करने के बजाय समूहों में अभिवादन हो सकता है, संबोधन हो सकता है, चीजों को प्रस्तुत किया जा सकता है, और ये हमारे देश की संवैधानिक व्यवस्था है।
हम्म
दलित समुदाय हो, आदिवासी हो, ओ बी सी हो, ए पी एल हो, बी पी एल हो, बंटवारा करके सबको समझाया बताया जा सकता है कि हम हम इस दिशा में चले हुए हैं।
हम्म
तो बंटवारे की लाइन पे कौन चल रहा है?
हमने
आप चल रहे हैं, अभी आप ही के
नीलम जी
अरे बंटवारा
शब्दों में आ गया।
देखिए अपने समय पर बोलिएगा, नीलम चौधरी अपने
ये नहीं है जो आप बंटवारा करते हैं, धर्म के नाम पे, जात के नाम पे,
तो ये
समय पर बोलिएगा मैडम।
वतन के नाम पे, ये बंटवारा ये नहीं है, ये बंटवारा नहीं है।
भी तो एक बंटवारा है जो आप कर रहे हैं, वो भी एक वोट की नीति है जो आप कर रहे हैं, सरेआम बोल रहे हैं आप लोग।
ये ये संविधान प्रदत्त, ये ये संविधान प्रदत्त है, वो संविधान प्रदत्त नहीं है कि आप ये निकाल दो हम ये करेंगे वो करेंगे।
और और ये आपके राहुल गांधी आजकल जनेऊ डलवा के फोटो खिंचवाते हैं, मंदिरों में जाते हैं, वो क्या है, वो क्या ड्रामा है?
क्या बात करते हैं? अच्छा, हम तो तुम्हारे तुम आपके वित्त मंत्री ने क्या कहा कि हम तो असली हिंदू हैं, क्लोन की जरूरत नहीं है, और राहुल गांधी को क्लोन बता रहे हो।
अरे आपके राहुल गांधी ने यू एस के एम्बेसडर के सामने कहा था, एक मिनट एक मिनट, यू एस के एम्बेसडर के सामने कहा था कि यहाँ पे हिंदुइज्म टेररिज्म है, सैफरन टेररिज्म।
यार जरा आपको शर्म आनी चाहिए। आप आप दो सीट से लेकर के यहाँ तक धर्म के नाम पे आए हो, आपकी तो दुकानदारी नहीं है ना मैडम, आप तो वैसे बात कर रहे हो, आपको तो पता ही कुछ नहीं है।
आपने हिंदुस्तान को पूरे देश पूरे संसार में बदनाम करवाया था।
आप क्या आप क्या कहना चाहते हैं?
आपके राहुल गांधी की खुद की स्टेटमेंट है।
आप देश को संदेश क्या देना चाहते हैं?
आप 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 क्या कहना चाहते हैं? आप अपने बताइए ना, आपके राहुल गांधी में है क्या, वो किस तरह की स्टेटमेंट देते हैं?
कुछ है ही नहीं आपके पास। आप राहुल गांधी राहुल गांधी ने तो आपको गुजरात में दिखा दिया और या आपको गुजरात में दिखा दिया, अहमद पटेल के लोकसभा अहमद पटेल के राज्यसभा के चुनाव में आपको घर में दिखा दिया, आपको कर्नाटक में दिखा दिया।
आपकी हालत इसीलिए आज ऐसी खराब हुई है। गुजरात में आप हारे थे, आप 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 बचे कितने स्टेट्स में, आप बचे कितने स्टेट्स में?
क्या समझते हैं आप?
इस वक्त इंडिया
चलिए चर्चा में आगे बढ़ेंगे।
आप बच्चे आप अपनी बताइए ना,
में सबसे ज्यादा एम एल ए अगर है तो हिस्ट्री
प्रवीण अत्रे साहब, केंद्र में मायने
आपको आपको कोई तरीका ही
में आप देख लें
देखिए अभी रुकिए,
नहीं है आपका, आपका
भारतीय जनता
मैं ये ये तरीका चर्चा का भी
क्या तरीका है? बताइए
अभी बस कुछ बचा तो है ही नहीं।
नहीं है।
आप,
जी
बालमुकुंद शर्मा जी, आप
आएगा तरीका क्या है?
जी नहीं, आप बोलिए जी।
दोनों रुकेंगे, आप दोनों ही रुकेंगे फिलहाल, दोनों को सुना, जवाब दिए गए, चर्चा में आगे बढ़ेंगे। प्रवीण अत्री साहब, क्या कुछ मायने कांग्रेस के लिए माने जाए इस सम्मेलन के बुलाए जाने के?
देखिए, ऐसे ज्योति जी, आपने भी अभी शुरू में ही कहा कि अपनी सियासी जमीन बचाने की कोशिश में ये प्रोग्राम रखा गया।
हम्म जी
देखिए, कोई भी राजनीतिक दल है वो रैली करता है, जलसा करता है, जुलूस करता है, लेकिन वहां पे राहुल जी ने एक बात कही कि हम आपको राजनीति में लाना चाहते हैं।
हम्म जी बिल्कुल कहा गया।
हैरानी मुझे इस बात पे हुई कि आज ये समझ में आया कांग्रेस को कि ओबीसी वर्ग को भी राजनीति में लाना चाहिए, जबकि अगर आप पूरा इतिहास पीछे जाके देखेंगे, चौधरी देवीलाल जी ने सन उन्नीस सौ सतहत्तर में इस बात को साबित किया और करके दिखाया कि जो वर्ग सत्ता से महरूम है या जो वर्ग समाज में पिछड़े हुए हैं उनको किस तरह से उनकी राजनीति में भागीदारी बढ़े, और उसके बीस एग्जाम्पल है, बहुत से उदाहरण है।
हम्म हम्म हम्म
मैं उदाहरण आपको दे सकता हूं, जैसे सत्तासी के अंदर जब चुनाव हुआ था ज्योति जी, अगर आप देखेंगे, उन्होंने उस उस वर्ग के लोगों को टिकट देके राजनीति के अंदर लेके आए जिस वर्ग के बारे में आज राहुल जी चर्चा कर रहे हैं।
हम्म हम्म
मतलब राहुल जी आज तीस साल बाद जिस बात की चर्चा कर रहे हैं, ये काम तो जननायक चौधरी देवीलाल तीस साल पहले कर चुके हैं।
हम्म
कंबोज बिरादरी आप देखिए, हजारचंद कंबोज जी को टिकट दिया गया था। आप देखेंगे कुमार बिरादरी से तो हम राज्यसभा में लेके गए रणवीर गंगवा जी को, आपने देखा इस चीज़ का उदाहरण भी।
हम्म
तो ऐसे सैकड़ों उदाहरण हैं। सैनी बिरादरी से तो लगातार गुरदयाल सैनी, साहब सिंह सैनी, क्लैसो सैनी,
हम्म
तो इस टाइम तो रिजर्वेशन भी है जी
मतलब कितने लोगों को चौधरी देवीलाल जी ने उस वक्त उनकी राजनीति में भागीदारी बढ़े, सत्ता के शीर्ष पे बैठे, ये काम कर दिया था।
हम्म हम्म
और एक और चीज आप देखेंगे, उससे पहले क्या होता था, जितनी गवर्नमेंट्स होती थी वो रेगुलरिटी बेस पे काम करती थी। रेगुलरिटी बेस पे मतलब देखिए, गवर्नमेंट क्या करती थी कि आपने स्कूल बनाए हैं, आपने सड़क बनाई है, आपने अस्पताल बनाए हैं, हालांकि ये सरकार का काम है, सरकार को करना चाहिए, लेकिन एक महत्वपूर्ण चीज जो थी वो था सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय।
हम्म हम्म जी
उस सामाजिक न्याय पे हमने आज से तीन साल पहले जननायक चौधरी देवीलाल जी ने काम किया था।
हम्म
किस तरह से बीसी वर्ग को, एससी वर्ग को गांव में चौपाल बना के देनी, उन चौपाल की मेंटेनेंस के लिए उनको फंड्स देने, ये सब जो कार्य है, किस तरह से जो युवा था उस वक्त उसको बेरोजगारी भत्ता इसलिए दिया कि युवा जो है वो उस वक्त फ्रस्ट्रेट ना हो जाए।
ठीक है। हम्म ठीक है। बालमुकुंद शर्मा जी, क्या कांग्रेस को अब याद आई है फिर पिछड़ों की,
तो ये जो काम है आज राहुल जी इस पे चर्चा करने लगे हैं।
ये मैं यही तो आपको बताना मैं यही तो आपको बताना चाहता हूँ।
पिछड़ों के सहारे आगे निकलने की कवायद आप लोगों की?
आदरणीय अशोक तंवर के नेतृत्व में पूरे हिंदुस्तान के ओबीसी के युवा नेता आज से सात आठ दिन पहले राहुल जी से मिले, उन्होंने समय लिया।
हम्म हम्म हम्म
ये उन युवाओं का युवाओं को संबोधन करे थे कि आपको राजनीति में हमें आगे रखना है। युवा आज से सात आठ दिन पहले कुछ युवा अशोक तंवर के नेतृत्व में ओबीसी के राकेश भड़ाना जी, उनको
क्या ओबीसी की याद कांग्रेस को उस वक्त आई जब कांग्रेस के लिए बहुत मुश्किल समय है सत्ता के लिहाज से?
देखिए मुश्किल ये हार जीत प्रजातांत्रिक व्यवस्था का हिस्सा है, मुश्किल समय नहीं है।
हम्म हम्म
संघर्ष किया है कांग्रेस ने, करती रही कांग्रेस। कांग्रेस ने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी है।
हम्म
कांग्रेस ऐसी पार्टी नहीं है। ये चीज़ें व्यवस्था में जो जो चीज़ें होती हैं, राजनीतिक परिदृश्य पे, पटल पे जो चीज़ें तय की जाती है, वो तो एक अधिकार है पार्टी का।
हम्म
पार्टी आज ओबीसी का सम्मेलन है, दलित सम्मेलन भी करेगी, आदिवासी सम्मेलन भी करेगी।
दलितों को संबोधित कर चुके हैं राहुल गांधी।
ये तो राजनीति, ये तो ये तो ये तो एक राजनीतिक तौर तरीका
हम्म
जी।
ना कि हमारा पूरी राजनीतिक पार्टी हुआ। हिंदुस्तान में सब लोग करते हैं। इंडियन नेशनल लोकदल के साथी तो ऐसी ऐसी घुमंती जा, घुमंती जातों का सम्मेलन कर देते हैं, जो मतलब और लोग मैं नहीं दिया कुछ नहीं,
हाँ, तो हम उनको फिर लेके आए ना, ये तो मैं कह रहा हूं आप भी करो,
और हमने तो घुमंती
मैं कह रहा
आप भी करो,
जातों का
हूँ उसके बाद
हम तो उनको
आयोग भी
उसके बाद
राजनीति
बीजेपी ने
हमने।
सत्ता
ने उसके लिए बोर्ड का गठन किया है, बीजेपी ने भी उसके लिए बोर्ड का गठन किया है,
कांग्रेस ने किया था। आप नोटिफिकेशन कांग्रेस ने किया,
बीजेपी की बात कर ले, चेयरमैन बनाया गया है, बोर्ड गठित किया गया है, जातियों के लिए।
नोटिफिकेशन हमने किया था, चेयरमैन इन्होंने बनाया,
सुन लीजिए किया होगा, सभी पार्टियां जातियों के लिहाज से करती हैं,
हमने तो माटी कल्याण बोर्ड, आप सुनो तो सुनो तो जी, माटी कल्याण बोर्ड, सुनो तो जी, सुनो तो जी, माटी कल्याण बोर्ड, सुनो तो जी, माटी कल्याण बोर्ड।
जब आप अपने अध्यक्ष को नहीं बचा सकते तो आप किसी और दलित को क्या बचाएंगे? आप बताइए हमने क्या किया आप ही के पार्टी पार्टी के
माटी कल्याण बोर्ड, सैन समाज के लिए सैन आयोग,
राजीव रंजन रॉय जी,
ये हमने तो नौ आयोग ऐसे बनाए।
चलिए अभी रुकिए आप दोनों,
अपने लोग पिट रहे हैं।
राहुल गांधी दलितों को संबोधित कर चुके हैं,
आप कत्लेआम करने वाले लोग पिटने वाले की बात करते हैं, मौत के सौदागर पिटने की बात करते हैं।
किया गया सुनिए सर, सुनिए, कौन से राज्यों में कितना फायदा कांग्रेस को हो सकता है या कांग्रेस के लिए मुश्किल होगा ओबीसी को अपने साथ जोड़ना?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर भारतीय राजनीति में देखिए, अगर राष्ट्रीय स्तर पे ओबीसी को कांग्रेस में काफ़ी जगह पहले भी मिली है। कांग्रेस पार्टी ने ओबीसी को विदेश मंत्री बनाया, इन्होंने स्पीकर बनाया। ये उन दिनों हुआ जबकि इंडियन politics में ये ओबीसी और दलित की उतनी पैठ नहीं थी। लेकिन अब इशू यह है कि अब आपको उनको लीडरशिप के रूप में उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। यह भी बात सही है कि देखिए, राजस्थान में कांग्रेस ने अशोक गहलोत को चीफ मिनिस्टर बनाया और उनको प्रमोट किया। मध्य प्रदेश में उन्होंने अरुण यादव को प्रेसिडेंट बनाया, ये भी बात सही है। अभी उन्होंने यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट किसी एक यादव लीडर को बनाया, तो वो एक रीच आउट कर रहे हैं। चूंकि अब ये देखिए कॉम्पिटिटिव politics हो गई है। कांग्रेस जो काम करे, भारतीय जनता पार्टी ने ओबीसी को काफ़ी प्रोमिनेंस दिया, कल्याण सिंह को वहाँ चीफ मिनिस्टर बनाया, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान को लाया, बिहार में तो इन्होंने अनाउंस कर दिया था कि अगर हमारी सरकार बनेगी तो ओबीसी ही नहीं, उन्होंने तो ऑफिशियली कह दिया था कि हम यादव को चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। तो ये देखिए कॉम्पिटिटिव politics में अब आपको लिप सर्विस से बात नहीं बनेगी, अब आपको कंक्रीट मॉडल देना पड़ेगा कि ये देखो हमारे ओबीसी लीडर्स हैं, ये हमारे ओबीसी फेसेस हैं, और ये हमारा जो पार्टीज में जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उसमें उनका पार्टिसिपेशन में। अभी देखिए वहां जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज का डिस्ट्रीब्यूशन है, जो भारतीय जनता पार्टी आज की तारीख में बेटर पोजीशन में है। भारतीय जनता पार्टी में देखिए एक इन्होंने जनरल सेक्रेटरी ओबीसी से बना रखा है, वो अच्छी बात है। कांग्रेस ने भी बना रखा, बट कांग्रेस में भी काउ बेल्ट का जो स्टेट्स है, आपका जो बिहार है, उत्तर प्रदेश है, इसको अभी उन्होंने उस प्रकार से अपने ग्रिप में करने की प्रयास नहीं किया। लेकिन राहुल गांधी का यह जो प्रयास है, मुझे लगता है कि अच्छा प्रयास है और रीच आउट उनको करनी चाहिए। और चूंकि कांग्रेस पार्टी बिहार में आर जे डी से इनका अलायंस है, उत्तर प्रदेश में ये मुलायम जी के साथ जाने की कोशिश करेंगे, बी एस पी के साथ जाने की कोशिश करेंगे, तो मुझे लगता है कि नेचुरली इनको फायदा मिलेगा।
कांग्रेस में सेकंड नंबर की जो पोजीशन है वो ओबीसी के हमारे जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज हैं अशोक गहलोत जी।
संगठन का काम देखते हैं।
नहीं वो ठीक है, देखिए वो ये नहीं है, वो तो एब्सोल्युटली करेक्ट है, लेकिन देखिए अशोक गहलोत जी की जो ओबीसी कास्ट है, आपको यह देखना पड़ेगा कि आप ओबीसी कास्ट में किसको प्रमोट कर रहे हैं, इंडियन politics में डोमिनेंस किसकी है। आज की तारीख में देखिए जो मेजर ओबीसी कास्ट हैं ज्योति जी, देखिए कॉ बेल्ट में दो मेजर ओबीसी कास्ट हैं, एक है यादव, एक है कुशवाहा।
जी हम्म हम्म
उसको भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस ने हाशिए पे लाके खड़ा कर रखा है। एज ए रिजल्ट वो अपना पॉलिटिकल स्पेस बनाते हैं, यादव ने अपनी स्पेस बनाई है, कुशवाहा हमारे अपना स्पेस बना रहे हैं।
हम्म ठीक है। हम्म
उत्तर प्रदेश में जो उनके जो आइडेंटिकल कास्ट हैं वो अपनी पार्टी, अनुप्रिया पटेल ने अपनी पार्टी बना ली, क्योंकि आपने उनको हाशिए पे छोड़ा, उन्होंने अपनी पार्टी बना ली, चार पांच एमपीज उनके हो जाते हैं, फिर आपसे डील करते हैं, मिनिस्टर बन जाते हैं।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म
तो ये लिप सर्विस का परिणाम है, इससे बात नहीं बनेगी।
बिल्कुल ठीक है। हम्म जादौन साहब, राजस्थान में चुनाव होने हैं, मध्य प्रदेश में चुनाव होने हैं। राजस्थान में जहां बावन फीसदी ओबीसी है, वहीं मध्य प्रदेश में भी अच्छी खासी संख्या है। क्या कांग्रेस को फायदा हो सकता है कि हितैषी होने का दम भरा जाएगा, सम्मेलन बुलाए जाएंगे, संबोधित किए जाएंगे, वादे किए जाएंगे ओबीसी वर्ग से?
देखिए, कांग्रेस भूल सुधार का कार्यक्रम चला रही है। अभी लग रहा है कि उनको लगता है कि विधानसभा चुनाव करीब है और ओबीसी वर्ग बहुत बड़ा वोट बैंक है, बावन परसेंट पूरे देश में ही है।
हम्म हम्म
वो अन्य प्रदेशों में कुछ कमोवेश कुछ कम ज़्यादा हो सकता है।
हम्म
तो इस बड़े वोट बैंक को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस ने ये आयोजन किया है जो राहुल जी संबोधित कर रहे हैं।
हम्म
अब ओबीसी के लिए कांग्रेस ने तो बहुत पहले कुछ नहीं किया, तो यही कारण था कि एक इस देश में जो ओबीसी की एक वैकल्पिक राजनीति का जन्म हुआ, जिसमें कर्पूरी ठाकुर थे, फिर लालू प्रसाद यादव आ गए और
बिल्कुल।
मुलायम सिंह इधर आए गए।
तमाम इस तरह के जो नेता हैं उनका जो है वो इसीलिए आए कि ओबीसी वर्ग के थे और उनकी एक तरह से वो कांग्रेस के साथ सहमत नहीं थे और कांग्रेस उनको जोड़ नहीं पाई और लंबे समय तक यही चलता रहा।
हम्म हम्म
तो मुलायम सिंह यादव, तमाम क्षेत्रीय जो नेता बड़े पैदा हो गए ओबीसी वर्ग के।
हम्म
तो ये है कि कांग्रेस अब ये लग रहा है उसको कि अब कांग्रेस हाशिए पर है, तो कहीं मुख्य धारा में आने के लिए क्या किया जाए, तो एक बड़े वोट बैंक को वो लुभाने का प्रयास कर रही है।
ठीक है। हम्म हम्म बालमुकुंद शर्मा जी, हाशिए पर हैं आप लोग, मुख्य धारा में आने के लिए ओबीसी का सहारा कांग्रेस को मिले, इसके लिए कोशिशें हैं जो कि एक्सपर्ट्स को लगता है।
नहीं, हाँ, इनकी बात कुछ हद तक मैं सही मानूंगा।
हम्म
ओबीसी में हम हाशिए पर नहीं है। ये जो क्षेत्रीय politics है, क्षेत्रीय राजनीति है, इसका एक रास्ता ऐसा रहा है, जिस जाति की जहां वोट संख्या ज़्यादा होती है उस जाति का नेतृत्व करने वाले लोग पहले कांग्रेस में रहे हैं सभी लोग, चाहे चौधरी देवीलाल भी हो, ये दो लोग कांग्रेस से रहते हुए फिर उन्होंने अपना रास्ता ज़मीन अलग से तलाशी है और उसके बाद कुछ लोग सफल हुए हैं, कुछ लोग वापस घूम के कांग्रेस में आ गए हैं।
हम्म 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 जी
लेकिन ओबीसी वोट बैंक, ये मैं नहीं कह सकता कि प्रॉपरली आज़ादी से आज तक ओबीसी का कांग्रेस का रहा है, लेकिन ज़्यादातर मेजोरिटी में कांग्रेस के साथ रहा है।
हम्म हम्म
सभी लोग कांग्रेस के साथ रहे हैं। ये तो पिछले सात आठ साल की जब आप स्थिति देखेंगे उस समय ऐसा बंटवारा हुआ वोटों का, अदरवाइज ये सब लोग कांग्रेस के साथ रहे हैं और कांग्रेस ने सब सबको साथ लेके चली, कांग्रेस सबका भला किया है कांग्रेस ने।
हम्म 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 हम्म
ऐसा नहीं है कि आज ओबीसी सम्मेलन हुए हैं, ये देश की आज़ादी के बाद से शुरू रहे हैं, इस तरह करते रहे।
हम्म नीलम जी, देश के पीएम ओबीसी वर्ग से आते हैं, क्या लगता है आपको कि उनको फायदा मिला है इस बात का?
वो बाद में ओबीसी में आए हैं, पहले ओबीसी में नहीं थे देश के पीएम।
जी
अच्छा ठीक है, ओके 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 ओके।
ये अभी ओबीसी में आए हैं। उन्होंने ये भी उन्होंने खुद जब वो मुख्यमंत्री बने तब वो अपना नाम डलवाया उसमें, पहले ओबीसी में नहीं थे वो, अभी तक उनकी तो जाति भी क्लियर नहीं हुई है।
ये जैसे इनकी राहुल गांधी की जानकारी है वैसे इनकी है, वो स्टैंडर्ड एक ही बराबर है।
सर आप जवाब सर आप जवाब देने देंगे उम्मीद है।
ओके ज्योति जी, ज्योति जी ठीक है ठीक है, ओके आप रिकॉर्ड देख लें, आप आप देख लें, आप देख लें उसको, आप देख लें, हाँ आप देख लें, ठीक है।
नहीं, वो आप देख लिया रिकॉर्ड, आप रिकॉर्ड को आप रिकॉर्ड को झुठला सकते क्या? आप ये रिकॉर्ड को झुठला सकते क्या? वह बताइए ओबीसी में थे क्या पहले?
ज्योति ज्योति जी आ, मैं एक चीज इसमें यहाँ पे ओके ओके मैं एक चीज मेंशन
वो इन्होंने आने के बाद नोटिफिकेशन करी अपनी जाति खुद।
बाल मुकुंद शर्मा जी जवाब लेंगे सर, धैर्य रखिए।
करना चाहती हूँ ज्योति जी, ज्योति देखिए जो ओबीसी वर्ग है, please wait for a moment, O B C वर्ग के लिए जो सबसे अच्छा काम है वो है कि उनकी एक नेशनल कमीशन बन जाए, national commission for backward classes.
आप ये बताइए कब थे आए OBC में वो?
पहले ये अंडर एक्ट तिरानवे में जो इंदिरा साहनी केस था, उसके बाद अंडर एक्ट ये कमीशन बनी थी। तो अभी हमने दो हज़ार पिछले साल दो हज़ार सत्रह में भी इसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लाने के लिए इसके लिए अलग से बिल बना के हमने लोकसभा में भी पारित किया था, जिसको राज्यसभा में इन्होंने पारित नहीं होने दिया। That is a different thing, क्योंकि ये चाहते नहीं कि ओबीसी वर्ग के लिए कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी मिले, क्योंकि उसके पास ज्यादा राइट्स होते हैं और वो ज्यादा अच्छे तरीके से पूरे देश के लिए ओबीसी के लिए किसी भी तरह की नई पॉलिसी बना सकती है, किसी भी तरह का इंक्लूजन या एक्सक्लूजन या जो भी इवन उनके रिलेटेड जितने भी केसेस हैं वो सारे के सारे सुन सकती है। तो अगर इनकी कोई भी फिक्र होती तो ये उस वक्त हमें समर्थन देते, और ये जो कमीशन है ये पिछले साल ही बन चुकी होती है, ठीक है।
नहीं, आप ये बताइए ना कि मेरी सूझबूझ पे आप सवाल उठा रहे हैं, मोदी जी ओबीसी में कब आए हैं ये तो बताओ।
अरे भाई पहले मैं यही तो बताओ ना, आपने उस टाइम हमें क्यों नहीं साथ किया? आज तो आप झंडा लेके खड़े हैं ओबीसी का, जब हम इनके लिए जब हम इनके लिए कर रहे थे।
और उनकी जो बिरादरी है वो हरियाणा में किस जाति में है? वो बिरादरी दो दो जातियों में बांटे हुए हैं।
अरे आप इसको आप इसको इस बात का जवाब दो ना, जो सही मायने में ओबीसी वर्ग के लिए काम है वो है नेशनल कमीशन अंडर कॉन्स्टिट्यूशन बनाना, जिसके लिए हमने स्टेप्स उठाए और उन्होंने बिल्कुल साथ नहीं दिया, तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है?
हमारे हरियाणा तो अल्पसंख्यक में आते हैं ये जो उनकी जाति है हरियाणा में तो अल्पसंख्यक में आती है।
आज तो सिर्फ ये कि इलेक्शन आ रहे हैं तो हर तरफ भागते हैं, कोई
राजीव रंजन रॉय जी देखिए,
ज्योति जी नहीं नहीं
आंदोलन कर रहा है उसके पीछे चले जाते हैं।
हितैषी हितैषी तो दोनों ही बनेंगे जी।
ज्योति जी ज्योति ज्योति जी एक्चुअली मैं ये थोड़ा सा अपने मुंह से अपनी बड़ाई मुझे नहीं करनी चाहिए।
हम्म
मैं एज ए जर्नलिस्ट हमने इस पे काफ़ी काम किया है, दलित और ओबीसी पे हमारे काफ़ी काम मैंने किया है एज ए जर्नलिस्ट, हमने काफ़ी सालों तक लिखा भी है इस पर।
हम्म हम्म
और ये जो नेशनल कमीशन जो ओबीसी बना है, मैं मैं देखिए मैं due respect to the Bharatiya Janata Party और कांग्रेस के को दिमाग में के साथ कह रहा हूं, ये बहुत बड़ा फ्रॉड है इस देश में। इस सेंस में है ये कि आप ओबीसी ओबीसी आप बोलिएगा मैम,
ये हाँ कर रहे हैं, देखो कांग्रेस गर्दन हिला रही है।
सुनूंगा ना उनकी बात, मैं लिख रहा हूं, मैं
आप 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 ये कमीशन जो बन रहा है, ये जो कमीशन बन रहा है, जिस देश की ये ये एक सेकंड में बोलने दीजिए ना, फिर
कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज फ्रॉड होती है,
उनको बोलने तो दो।
आप बोलिएगा।
कमाल है,
जिस देश की जिस देश की बावन परसेंट पॉपुलेशन ओबीसी है, आप उसके लिए कमीशन, उसके लिए उसके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन भी मायने नहीं रखता है, कॉन्स्टिट्यूशन इनफेक्टिव रह गया।
क्यों नहीं मायने रखते हैं? हर चीज कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर होती है, आप बात कैसे कर रहे हैं?
अब एक मैं एग्जांपल देता हूं, उसमें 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 एक सलाह आया था, नहीं नहीं आप बोलने दीजिए ना
कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कमाल करते। कल को आप कहेंगे इलेक्शन कमीशन भी ठीक
मेरा
मैडम
नहीं है।
जी बात पूरी होने दीजिए प्लीज,
मैडम मैडम बोलने दीजिए ना, don't
जी अब
बात पूरी होने दीजिए,
please, आप आप
बात क्या है
सुनेंगे आप, सुनेंगे अभी।
मुझे कांग्रेस स्पोक्स पर्सन के रूप में मत लीजिए, मुझे बोलने दीजिए, आप बोलिएगा आप बोलिएगा।
जी? नहीं नहीं, मैं मैं एज ए जर्नलिस्ट ही कह रही हूँ कि आप एक बॉडी, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी राइट्स को
मैं ये कह रहा हूं आप नहीं नहीं
ये मायने
प्रिवेंट करने के लिए बनाई जाती है, आप
ये ओहो
बताएंगे ना उस बात के, आप धैर्य तो रखिए, आपसे
उसको फ्रॉड कह
आप आप मैं कह रहा हूं नेशनल कमीशन फॉर
जवाब लेंगे मैडम, सुनिए।
आप तो वोट बैंक पे तोलते हैं सारी बातों को, इनकी
माइनॉरिटीज बन गया। ए बालमुकुंद जी प्लीज, एक
अरे it it means
बात कह रहा हूँ,
एक
you agree with it?
चुप हो थोड़ी देर।
ओहो एक देखिए कमीशन क्या है इसमें, इसमें है क्या कि मल्टी मेंबर्स कमीशन है, क्या इसमें ओबीसी के पंद्रह बीस जो मेजर कम्युनिटीज हैं उनके मेंबर्स होंगे, क्या पंद्रह मेंबर्स हैं इसमें, क्या इसमें यह तय हुआ है कि इसका जो चेयरमैन होगा वो ओबीसी से होगा, क्या उसमें तय है, क्या या क्या वो रोटेट करेगा चेयरमैन एमंग मेजर कास्ट?
जी जी वो भी है, हाँ वो जज है जी जी।
देखिए उसमें कई कंफ्यूजन है, वो
अभी अभी तस्वीर
एक एक एक
नहीं, नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
साफ नहीं है सीधे तौर पर,
ज्योति
दूसरी सबसे बड़ी
शुरुआती तौर पर कहें।
ज्योति
बात है, दूसरी सबसे बड़ी बात है ज्योति जी, हिंदुस्तान में देखिए कितनी बड़ी फ्रॉड है देश, ये देखिए कास्ट politics हिंदुस्तान में जो आया है इसके लिए
हम्म हम्म जी
नहीं, आप पहले कमीशन की बात करें।
जिम्मेदार इसके लिए जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी
आपका
बी जे पी है,
कांग्रेस है।
आपका आपका कमीशन,
मैं बी जे पी है सौ परसेंट है।
मैं बता दूं, कमीशन की बात कर रहा हूं मैं, कमीशन ने कमीशन ने कमीशन ने कई दफा सरकार को लिख करके दिया, इस सरकार को लिख के दिया, प्रीवियस गवर्नमेंट को लिख करके दिया कि आपने हमारा जो ओबीसी का जो बैकलॉग है ग्रुप ए सर्विसेज में इवन रिजर्वेशन देने के बाद जानते हैं मात्र आठ हजार पांच सौ इक्यावन ग्रुप ए में ओबीसी ऑफिसर्स हैं अक्रॉस the country, जबकि टोटल फिगर है छिहत्तर।
आनंद साहब। हम्म हम्म जी हम्म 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 चलिए नीलम जी
और ये भारतीय जनता पार्टी का कमिटमेंट था, कांग्रेस का
एक मिनट, मैं यहाँ पे सिर्फ एक चीज क्लियर
अभी जी
भी कमिटमेंट था, ये
करना चाहती हूँ, सिर्फ एक चीज,
हाँ
पूरा नहीं करते। देखिए OBC को अब आप वोट बैंक के रूप
just one sentence, just one sentence.
हम्म
में यूज नहीं कर सकते। दूसरी बात यह है कि ओबीसी का कोई लीडर का प्राइम मिनिस्टर होना, प्रेसिडेंट होना कोई मायने नहीं रखता है, मायने रखता है कि आप उनके प्रति कितने कमिटेड हैं।
हाँ। बिल्कुल।
देखिए देखिए वी पी सिंह ओबीसी नहीं थे, उन्होंने आरक्षण दिया।
हम्म
अर्जुन सिंह ओबीसी नहीं थे, उन्होंने कहा कि जब आपने जॉब में आरक्षण दिया तो इसको पढ़ाओ, इसको एजुकेशन इंस्टीट्यूशन भी दो।
हम्म हम्म
ये देखिए ओबीसी के लिए सिर्फ ओबीसी क्यों बात करे, कोई भी बात कर सकता है, बात है नियत
हाँ
जी
की और नीति की, और यह रिफ्लेक्ट होता है कि आप क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल हाँ।
जी
ये
अत्रे साहब, आपका क्या स्टैंड है इसी बात को
एक एक एक, एक मुझे
देखिए
लेकर,
सिर्फ एक चीज clear करने
<clears throat> देखिए वही बात है, मैं
केंद्र को लेकर? हालांकि हरियाणा पर भी हम आ, हम आएंगे, हरियाणा पर भी आएंगे, लेकिन केंद्र को लेकर कांग्रेस भी दम भरती है कि हम ओबीसी के हितैषी हैं, बीजेपी खुद दम भरती है इसी बात का पैनल
दे ज्योति, ज्योति जस्ट वन मिनट,
देखिए पहली चीज़ तो ये है कि अभी जो राजीव जी बात कर रहे थे, हालांकि ठीक है ओबीसी कमीशन के अंदर बहुत सी कंफ्यूजन हैं, टेन्योर ऑफ चेयरमैन जो है, मेंबर ऑफ
पर। हाँ
मैं इसी चीज पे क्लियर करना चाहती हूँ, अगर आप मुझे एक मिनट दें तो।
कमीशन जो है, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन है, इस बात से मैं सहमत हूँ।
आएंगे आएंगे
जी
लेकिन एक बात जो अभी राजीव जी ने पता नहीं किस फ्लो में कह दी कि संविधान भी मायने नहीं रखता,
कि मायने हम्म
हम्म
ये बात मुझे लगता है कि ठीक नहीं है। संविधान देश के हर नागरिक के लिए मायने रखता है, हमारा देश जो है संविधान के
और कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी भी फ्रॉड नहीं है,
सबसे ऊपर जी हम्म हम्म
हिसाब से चलता है। मुझे लगता है कि शायद फ्लो में कह गए वो। हाँ, अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़ देखिए, बहस यहाँ पे क्या हो रही है, मैं देख रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता और कांग्रेस के प्रवक्ता जिस बात पे बहस करने की कोशिश कर रहे हैं, इनसे दोनों से इंदिरा गांधी जी ने नारा दिया था गरीबी हटाओ,
नहीं सही था।
हम्म
मोदी साहब ने नारा दिया था अच्छे दिन आने वाले हैं।
जी
क्या फर्क है दोनों में? नारे दोनों ही सेम है।
हमारा नारा है ease for living for the poor people, और उसको हम पूरा भी कर रहे हैं।
अरे सुनिए नीलम जी, ऐसा है अगर आप देखिए, मैं इस
मैं आपको पूरे गिनवा सकती हूँ
देखिए अच्छे
बात को जानता
जी।
अच्छे अच्छे दिनों
हूं नीलम जी,
उनके लिए घरों की व्यवस्था
की अच्छे दिनों की
नीलम जी आप सुन लीजिए,
है, बिजली की व्यवस्था है, उज्ज्वला स्कीम के उनका
सबकी अपनी परिभाषा।
मुझे इस बात का पता है कि भाजपा के प्रवक्ताओं के ट्रेनिंग सेशन में यह कहा गया है कि आप शोर मचाओ, चिल्ला
सिलेंडर का है, उनको अलग अलग तरह के स्कॉलरशिप्स है। इससे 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 नहीं
शोर मचाओ।
चिल्ली करो, डिस्टर्ब करो, पहले आप मेरी बात पूरी ले लो फिर बोल लेना।
कहते मुझे आज तक जी नहीं, बिल्कुल नहीं है। तो फिर आप ईज ऑफ,
अब मैं आपको जो बता रहा हूं ना, फर्क क्या दोनों नारों में, गरीबी हटाओ और अच्छे दिन आने वाले हैं, लेकिन कामयाब कौन, किसने पूरा किया?
हाँ नहीं नहीं एक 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 मिनट ज्योति, जस्ट वन मोमेंट, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है।
यहां सबसे बड़ी समस्या क्या? एक बार सुनिए, पहले मैं बोल लूं फिर आप बात बोल लीजिएगा भाई,
गरीबी हटाने की चीज नहीं है, आप उनका ईज ऑफ लिविंग
नीलम जी
पहले मैं अपनी बात पूरी कर
बढ़ाएं
नीलम जी
लूं ना, फिर
जी। आप दोनों
नीलम जी ये बहुत अच्छा तरीका नहीं है
आप बात पूरी कीजिएगा।
हमारा
चर्चा लगा।
अभी
उनके साथ ना करें
नीलम जी
अब यहां हो क्या रहा है,
जी।
सुनिए मैडम।
देखिए सबसे बड़ी समस्या कहां पे आ रही है, मोदी जी अपनी क्रेडिबिलिटी खो चुके हैं पूरी तरह से, ये आप भी देख रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जनता से जो वायदे किए
वो पूरे लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाए हुए हैं
हम्म
थे, जिन वायदों से करके वोट मांगा था, एक भी वायदा उन्होंने पूरा नहीं किया,
जी। जमीन आप लोगों की खिसकी हुई है, सारे वादे पूरे
नहीं, अगर
क्रेडिबिलिटी इफेक्ट हुई है।
कर रहे हैं।
क्रेडिबिलिटी खो चुके हैं अत्री
अब हो क्या रहा है, अब
आपको मालूम है इस टाइम सारे के
साहब तो जहां
हो, हाँ जी,
सारे गांव में
जहां भी चुनाव
अरे इनको
बिजली पहुंच चुकी
होते हैं,
समझाओ भाई, पहले तो बीच में चिल्ला चिल्ली ना करें।
है,
नीलम चौधरी जी प्लीज मैम,
तो आपको पता होना चाहिए ना,
जब आप क्या कह रहे थे, आप पूछ रहे थे, अरे
आपसे जवाब लेंगे,
अठारह हजार गांव में
मुझे नहीं पता, आप बता दीजिएगा
आपसे जवाब
टाइमशिप पहले।
जब आपका टाइम आएगा,
लेंगे
हाँ तो फिर
जब आपका वक्त आएगा बताइएगा,
मैम, आपको समय दिया, आपको समय दिया भी
जी,
तब बताइएगा आप।
जाएगा,
हाँ जी
जी
समय दिया जाएगा।
बोलिए।
आप कुछ पूछ रहे थे ज्योति जी।
आपने कहा कि विश्वसनीयता अपनी खो चुकी है, लेकिन जहां जहां चुनाव होते हैं, बीजेपी मुद्दों की बात कर ली जाए या फिर जातिगत बात कर ली जाए, बीजेपी जीतती जरूर है, इस बात को खारिज नहीं
जी नहीं ज्योति, देखिए अब ये भी एक
इनकी
किया जा सकता,
बहुत बड़ा भ्रम है, मैं आपको बता देता हूं,
विश्वसनीयता कहाँ बची है?
खारिज नहीं किया जा सकता।
ये भी एक इतना बड़ा भ्रम फैलाया जा रहा है।
हम्म
अभी जैसे नीलम जी भी कह रहे थे, मात्र दस स्टेट ऐसी हैं जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, मात्र दस।
बीस से ज्यादा में है जी जी।
अरे सुन लीजिए, बीस से पहले सुन लीजिए, मात्र दस स्टेट ऐसी हैं जो बाकी
हम्म
आपको दिखाई नहीं देता, अपना चश्मा आप ही को लगा दिया आपने जी।
स्टेट की ये बात करते हैं वो इनकी सरकार नहीं है, भाजपा की अकेले सरकार नहीं है, क्षेत्रीय दलों की सरकार है जिसमें भाजपा अलायंस में है।
क्या तरीका ढूंढा आपने?
हम्म हम्म
केवल दस स्टेट ऐसी हैं।
आप कहाँ स्टैंड करते हैं?
इसलिए ये बात कहना कि भारतीय जनता
नहीं देखिए वो
अपने
पार्टी है जहां भी, और
वो
सहारे के लिए बी एस पी को ढूंढ रहे हैं जिसका खुद एक भी सीट नहीं आई थी दो हज़ार चौदह में।
एक और चीज आप देखिए, आप इस चीज को ऐसे समझिए ज्योति जी कि जहां जहां बाई इलेक्शन हुए, जहां जहां भाजपा की सरकार है और बाई इलेक्शन हुआ, वहां भाजपा को हार का मुंह देखना पड़ा।
हालत तो आपकी बदली हुई पड़ी है।
ये
आज भी हमारे सबसे
कांग्रेस कांग्रेस
आंकड़े भी देख लो।
ज्यादा
जीती वहां।
उसका कारण क्या है?
एम एल ए है पूरे भारत में।
देखिए उसके उसके भी कई
उसका कारण है वो क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाना, वायदा खिलाफी करना जनता के
आप तो ये
फैक्टर्स उसके हो
साथ,
झूठ फैलाएंगे
सकते हैं। नीलम जी
जनता की बात को ना सुनना, और जिन वायदों से आपने वोट मांगा
जी।
आएंगे आपके पास, बालमुकुंद शर्मा जी, राहुल गांधी
उनकी तरफ मुड़ के ना देखना।
आप मुझे समय नहीं देते हैं ज्योति।
ने सब आएंगे, नीलम जी अभी आएंगे मैम, आपको आपको समय दिया, सुनिए देखिए
हाँ मैं बता रही हूँ आपको, you are always partial, you are always partial.
अरे ये क्या
जी हाँ,
अपनी बातों को
कह रहे हो आप? मैं
आप भी बहुत
अपनी
जब से मैं डिबेट में
आप, मेरे पास
बातों को सोच कर बोलिए,
बैठा मैं सेकंड टाइम बोला हूं और आप
होता है सबसे ज्यादा समय,
देखिए क्लियर कर लीजिए,
तब से
इनको देते हैं,
आप
लगातार बोल रहे हो,
मेरी
क्लियर कर लीजिए,
और अब फिर आप एंकर को
बात कभी पूरी नहीं होने देते।
आप क्लियर कर लीजिए, क्लियर कर लीजिए, आप बोले
पार्शियल बोल रहे हो।
क्लियर कर लीजिए
हैं, उसके बाद राजीव रंजन रॉय जी ने जवाब दिया है, उसके बाद आपको लगता है कि आपसे
मेरी बात। मेरी बातें हमेशा
और
ही जवाब लिया जाना
कोई ना
जब से आप डिबेट
चाहिए मैम, तो
कोई बीच में बोलता है।
में बैठे हो चुप ही नहीं हुए आप तो नीलम जी, आप क्या बातें
मैं मैं मुझे लगता है कि मुझे हैंडल करना चाहिए चीजों
हाँ तो मेरी बात में
कर रहे हो?
को अपने तरीके से।
कभी
अब है
ज्योति जी
बात पूरी नहीं होने
पैनल पर सभी
भाजपा अपने रंग में अच्छी तरह आई हुई है,
मैं ज्योति जी मैं
बोलने के लिए ही आते हैं मैम, आपको जवाब दिया जाएगा,
जहां पार ना बचाए एंकर को ब्लेम कर दो।
ज्योति जी मैं तीस सेकंड मैं तीस सेकंड लूंगा, मेरा समय भी इनको दे देना आप, मेरा समय भी।
आपको जवाब दिया जाएगा और आपसे रिक्वेस्ट है अपने समय में बोलिएगा। बालमुकुंद शर्मा जी, आप लोगों के सामने चुनौती चुनौती बड़ी है क्योंकि देश के पीएम नरेंद्र मोदी है एक तरफ, दूसरी तरफ राहुल गांधी है।
इंदिरा जी ने इन्होंने हाँ बड़ी है बड़ी है, हमने हमने देश को पचास हमने देश को पचास साल शासन दिया है, चुनौती वाकई में हमारे लिए बड़ी है, क्योंकि हमें लोगों के लिए काम करना है, इनकी तरह झूठ और जुमले नहीं फेंकने।
अभी जी हम्म हम्म
ये इन्होंने दो चीज, मैं अत्री जी की दो, दो बातों पर दो चीज कहना चाहता हूँ।
बहुत कर लिया, इसीलिए तो बाहर बैठे हो।
हम्म
इन्होंने इंदिरा जी और मोदी जी को कंपेयर किया। इंदिरा हमने जो कार्यक्रम गरीबी बीस सूत्रीय कार्यक्रम, बैंकों का राष्ट्रीयकरण,
जी
आज आपकी राहुल जी कहाँ है?
हरित क्रांति, सफेद क्रांति और मनरेगा, इन आप इनको उठा करके इनको इनको पूरा एग्जामिन करना, आप इस पे आपको टाइम लगेगा अत्री जी, दो तीन चार दिन
हम्म
नहीं नहीं मुझे टाइम नहीं लगेगा, मैं भी
तक।
नहीं,
कर दूंगा एग्जामिन।
ये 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 एक
आप ही की
ज्योति मुझे बोले
राष्ट्रीय मुद्दे हैं।
कैलकुलेशन है।
वो बोले, मैं भी एग्जामिन कर
आपसे
मैं बताता हूँ, हमें हम मैं एक चीज कहना चाहता हूँ आपको।
दूंगा यहीं।
आज चार साल हरियाणा में स्टेट बने होंगे, हमने ये बताइए इन्होंने एक भी पावर प्लांट नहीं लगा, कोई एक ऐसा काम ये बता दे।
एक मिनट में यहीं पे ठीक है, ओके बोलिए,
एक मिनट, एक मेरे मेरा टाइम तो पूरा होने दीजिए। मैं मैं ज्योति जी ये कहना चाहता हूँ, कांग्रेस ने जो है ना कभी भी बगैर रूपरेखा कोई काम नहीं किया।
बोलो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट। आप
इनका इनका राष्ट्रीय, इनका जो प्रधानमंत्री भाषण देता है, इनका राष्ट्रीय अध्यक्ष
बदल गए ना अभी से एकदम से।
नीलम जी मैडम आप शुरुआत से साथ साथ बोल रही हैं, आप शुरुआत से साथ साथ
कहता है ये जुमले है। हाँ मैडम हटेंगे नहीं।
पहले जो गिनवाना शुरू शुरू करते हैं, सवाल बदल देते हैं क्योंकि उसका जवाब होता है।
बोल रहे हैं। आप शुरुआत से सवाल के जवाब का वक्त दिया जाएगा और मैं सुनिश्चित
वक्त दिया जाएगा,
हाँ तो सवाल पूछो ना जी,
करूंगी इस बात को कि आपको वक्त दिया जाए, आप जवाब दें उस बात का, आपको समय दिया
बिल्कुल जवाब दें उस बात।
बोले।
जाएगा, समय दिया जाएगा आपको, प्लीज।
हमने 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 रूपरेखा तय करके काम किया और पिछले ढाई साल में कांग्रेस की सरकार ने जो काम किए थे लगातार ढाई साल तक उसी के रिबन फीते ये काटते रहे।
हम्म
ढाई साल में एक भी परियोजना ये ऐसी बता दें, मैं डिबेट के इनको चैलेंज करता हूं यहाँ बैठे कि प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी ने कोई नींव पत्थर रखे और उसका उद्घाटन किया हो।
हम्म हम्म
ढाई साल तक कांग्रेस की योजनाओं के फीते काटे इन्होंने, नहीं काटे हैं तो मैं जवाब दे एक और मेरी एक और मेरी नहीं
हम्म देखिए वो वो विषय विषय थोड़ा अलग है, विषय अलग है,
नहीं
विषय नहीं,
आपके पास आएंगे
नहीं, मैं इसका जवाब दूंगी, जवाब
इसी पर लेके आता हूँ, उसी उसी पर
नीलम जी।
दूंगी जी जी
लेके एक बार रहेगी मेरी।
हम्म
हमने जो है मनरेगा लागू करी, इन्होंने उसका विरोध किया, हम इसको बंद करेंगे, इन्होंने उसको चालू रखा। हमने आधार आधार से इन्होंने कहा आधार लिंक नहीं करें, आधार खत्म करें, आधार इनकी इनकी मजबूरी है।
बोलो।
एल पी जी सिलेंडर पे इन्होंने कहा ये करे, वो इनकी मजबूरी।
ये विषय थोड़ी है सर, ये विषय थोड़ी है,
विषय ये मैं कहा, ये अत्री जी ने जो बताया
नहीं नहीं बोलने देना,
नहीं ये विषय
ना कि कांग्रेस
नहीं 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 नहीं
नहीं है
ने जो काम किए हैं उस रेप उस रूपरेखा पर लेके आए हैं।
सर। अत्रे साहब को जवाब दीजिएगा आप, लेकिन समय नहीं है चर्चा पे, हमारी हमारी मजबूरी है, हम आगे बढ़ेंगे।
हाँ चलो मैंने दे दिया आपने जवाब, कोई बात नहीं, आप इनको बड़ा ज्यादा टाइम दिए थोड़ा।
नीलम जी, यू पी बिहार की बात कर ली जाए, ओबीसी ओबीसी की राजनीति पर पूरी तरह से चुनाव निर्भर करते हैं। हालांकि आप लोगों के लिए शुरुआती तौर पर अच्छा रहा, यूपी की बात कर लें, लेकिन क्या अगले चुनाव में चैलेंज हो सकता है? कांग्रेस जिस तरह से तैयारियों में जुटी है।
देखिए, पहली बात तो ये है कि हम सभी वर्गों के लिए काम कर रहे हैं। जैसे अभी एक बात भी शुरू थी गरीबी हटाओ की, हम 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 जो जिस पर बात कर रहे हैं वो है ईज ऑफ लिविंग।
जी हम्म
हमारे सेंट्रल बजट में भी इस बार ये एक मेन पॉइंट था, ease of living. Ease of living का मतलब है, जैसे हमारा टारगेट है कि दो हज़ार बाईस तक हर व्यक्ति के सिर पर छत होगी, हर एक आदमी के ऊपर, चाहे वो किसी भी जाति पात का हो।
हम्म
उज्ज्वला स्कीम है, ये उन्हीं गरीब घरों में सिलेंडर पहुंचाने का काम है, अब उन्हें चूल्हे में नहीं फूकना पड़ता।
आएंगे तो सब। हम्म
और जो उदय स्कीम है जिसके तहत उनके यहाँ बिजली के मीटर लगे हैं, बिजली और दो सौ बीस तक उनकी जो है यूनिट तक उनको बिजली भी फ्री है।
हम्म
और इस वक्त अठारह हजार गांव ऐसे थे जिनमें आज तक बिजली नहीं थी भारतवर्ष में, टारगेट से पहले हमने उसको अचीव किया है। It means पहले प्रगति क्या होती जो इतने गांव अभी तक बिना बिजली के थे।
हम्म
और जो हमारी जो ये अभी जो मुद्रा स्कीम के अंदर हम लोन देते हैं उसमें फिफ्टी परसेंट से ज्यादा जो ओबीसी और दलित वर्ग के लोग हैं इन लोगों को लोन दिया जाता है।
हम्म
और जैसे हमारे किसान हैं उनकी जो जितनी भी समस्याएं हैं उन सबको हमने स्वामीनाथन जी की मोस्ट ऑफ देम हमने उनको लागू करना शुरू कर दिया है। तो बहुत सारी योजनाएं हैं जिससे कि इवन आयुष्मान जो हमारी ऑलरेडी लागू हो चुकी है, जिसमें कि पांच लाख रुपए पर फैमिली पर हेड के हिसाब से जो है वो एक स्टार्ट किया जाएगा स्वास्थ्य योजना।
हम्म हम्म
तो एक व्यक्ति को क्या चाहिए, उस घर पे छत चाहिए, घर में खाने के लिए चाहिए, उसको रोजगार चाहिए, और उसके वो सरकार शुरू कर रही है और दे भी रही है।
हम्म वो सब आपकी सरकार ने कर दिया। ठीक है ठीक है, प्रवीण अत्रे साहब आपसे कमेंट लेंगे, राजीव रंजन राय जी को भी बोलना।
और ये सारे के सारे काम उससे जो उसकी लाइफ है उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़।
दो हज़ार उन्नीस के चुनाव की तैयारियों की सुगबुगाहट इसे माना जा सकता है। हर एक पार्टी हर एक तरह से तैयारियों में जुटी है। राहुल की ओर से तालकटोरा स्टेडियम में ओबीसी सम्मेलन बुलाया गया, उसे संबोधित किया गया। उसी को लेकर भूपेंद्र यादव क्या कहते हैं, सुन लीजिए।
कांग्रेस को सत्तर साल बाद ओबीसी याद आने लगे हैं। इतना ओबीसी ओबीसी से प्रेम करने वाले राहुल गांधी जी को ये बताना चाहिए कि देश की आज़ादी के बाद जब तक कांग्रेस का राज रहा, ओबीसी को रिजर्वेशन क्यों नहीं मिला। काका कालेलकर कमीशन की रिपोर्ट और मंडल कमीशन की रिपोर्ट कांग्रेस ने लागू क्यों नहीं की। और आज जब संसद में ओबीसी को संवैधानिक दर्जा देने का बिल है तो राहुल गांधी अपनी वोट बैंक की politics में राज्यसभा में उसको पास नहीं होने दे रहे। आज ओबीसी के नौजवान इस बात को जानते हैं कि राहुल गांधी जो ओबीसी का प्रेम दिखा रहे हैं वो अपने आप में एक किस्म का उनकी बातों का और उनके करने का दोहरापन है।
चलिए चर्चा में आगे बढ़ेंगे। खास पैनल मेरे साथ है राजीव रंजन रॉय जी। क्या लगता है बीजेपी कहती जरूर है कि अभी याद आई है कांग्रेस को ओबीसी की, दलितों की बात कर ली जाए, ब्राह्मण की बात कर ली जाए, मुस्लिम समुदाय की बात कर ली जाए, हालांकि वो माने गए कि कांग्रेस के साथ हैं, लेकिन अभी ओबीसी की याद आई है अचानक।
देखिए, जहां तक ओबीसी की बात है, भारतीय जनता पार्टी बहुत सालों तक शासन में नहीं रही है।
हम्म
वाजपेयी जी के टाइम में रहे, उस समय कुछ छः साल रहे, और अभी फिर बीजेपी की सरकार बनी है। केंद्र में कांग्रेस की हमेशा सरकार रही।
हम्म
नाइनटीन एटी नाइन में देखिए जब रिजर्वेशन लागू हुआ तो बीजेपी ने समर्थन विड्रॉ कर लिया था, राइट।
जी।
लेकिन जब ये रिजर्वेशन लागू हुआ तिरानवे में, जब ये जजमेंट आया तो कांग्रेस की सरकार थी, फिर उन्होंने इसको लागू भी किया।
हम्म
बात यह नहीं है, लेकिन मैं ये जो पॉइंट कहना चाहता हूं कि ओबीसी जो बहुत बड़ी कम्युनिटी है, इसका जो होलिस्टिक डेवलपमेंट के प्रति कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की जो अप्रोच रही है वो ऑनेस्ट नहीं रहा है। मैं इसका एक एग्जांपल दूंगा कि अभी आरक्षण रिजर्व प्रमोशन में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को कहा गया सुप्रीम कोर्ट ने कि आप उसको आरक्षण दो, रिजर्वेशन मिलनी चाहिए।
हम्म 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 आ रहे नीलम जी, अभी आ रहे हैं।
पार्लियामेंट्री कमेटी ने रिकमेंड कर रखा है कि उसमें ओबीसी को भी इंक्लूड करो, सरकार उस पॉइंट पे साइलेंट है, नंबर वन।
हम्म
नंबर टू, देखिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में जो कॉन्स्टिट्यूशन के, मैंने क्यों उस समय कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन को इनइफेक्टिव बना दिया गया है।
हम्म आपने कहा ये समझ से थोड़ा बाहर है कि बावन फीसदी अगर जनसंख्या हो जाती है तो संविधान से भी ऊपर है।
हाँ, ये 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 कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी की बात है, इक्वालिटी इक्वल ट्रीटमेंट ओबीसी को क्यों नहीं मिल रहा है, उनकी फ्रेटर्निटी की बात है, उनको जस्टिस क्यों नहीं मिल रहा है।
हम्म
आप देखिए ओबीसी को सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में रिजर्वेशन मिल रखा है, लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में उनकी पोजीशंस कितने हैं, वो सत्ताईस परसेंट नहीं है।
हम्म हम्म
तो कहने का ये मतलब है कि एक अफर्मेटिव पॉलिसी जिसको कि ईमानदारी से मैं लागू करनी चाहिए।
हम्म
एक डेटा मैंने बताया, ये अप्रैल दो हज़ार अठारह में लोकसभा में उस समय के जो लेबर मिनिस्टर थे उन्होंने इन्फॉर्म किया कि ये जो ग्रुप ए में ओबीसी की संख्या आठ हज़ार पाँच सौ बानवे।
हम्म ठीक है, चलिए तमाम चीजें हैं, अत्री साहब आएंगे, लेकिन हरियाणा पर एक बार बीजेपी से सवाल कर लें।
तो कहने का मेरा मतलब है कि कॉन्स्टिट्यूशन तो
आपको जितवाने के लिए जीटी रोड बेल्ट की बड़ी भूमिका रखी, दक्षिण हरियाणा की भी बड़ी भूमिका रखी, लेकिन हरियाणा की बीजेपी सरकार ने क्या किया इस समुदाय के लिए, इन लोगों के लिए कि एक बार फिर से आप लोगों को वोट किया जाए?
जी, पहली बात तो एक क्लैरिफिकेशन बहुत ज़रूरी है, आप मुझे काफ़ी टाइम से समय भी नहीं दे रहे थे। पहली बात तो ये कि जो एटी फाइव फिफ्थ अमेंडमेंट था जो हम लाए थे कि जो जॉब्स में प्रमोशन है एस सी एस टी के लिए, वो हम ही लाए थे, पहली बात तो ये।
हम्म हम्म
दूसरा, और जो अभी जो जिस जजमेंट की बात करें उस जजमेंट में है क्या कि जो प्रमोशंस में जो प्रमोशन में जो इनकी रिजर्वेशन थी वो अटकी हुई थी, तो और जो केस है due to the pendency of the case in the Supreme Court, mean time में जो है स्टेट गवर्नमेंट को ये परमिशन मिल गई है कि वो उनकी प्रमोशन कर सकते हैं, तो वो एक अलग मैटर है और उन्होंने इसको एक दूसरी चीज़ के साथ जोड़ दिया था, that is a different thing. वो एक मैटर चल रहा था, ये उसका डिसीजन था जिसमें कि कि केस चाहे कभी भी डिसाइड हो तो मीन टाइम में स्टेट गवर्नमेंट उनको प्रमोशन दे सकती हैं, तो वो उनको एक फायदा हो जाएगा, पहली बात।
हम्म हम्म हरियाणा पर आएंगे, हरियाणा पर।
दूसरा नहीं, एक पॉइंट और भी है जो बहुत जरूरी था, जो नेशनल कमीशन है वो जब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बन जाती है तब उसके पास राइट्स ज्यादा होते हैं।
हम्म
आज तक नेशनल कमीशन जो है वो इतने अच्छे काम क्यों नहीं कर पा रही थी? क्योंकि वो तिरानवे में एक एक्ट के अंदर बनी हुई बॉडी है।
हम्म
नाम आपको देखने में सुनने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन वो बॉडी एक एक्ट के अंदर काम कर रही है।
हम्म हम्म ठीक है, विपक्ष का यही कहना है कि अभी क्लियर ही नहीं है क्या कुछ है, ये पूरी तस्वीर साफ ही नहीं है।
हम उसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बनाना चाहते हैं जिससे कि नहीं उस जी जी जो
हरियाणा में जी टी रोड बेल्ट ने आप लोगों का बड़ा साथ दिया, दक्षिण हरियाणा की बात कर ली जाए आपका बड़ा साथ दिया गया, सरकार ने कितना साथ दिया और क्यों फिर से फिर से एक बार फिर से ओबीसी आपका साथ दे, दो हज़ार उन्नीस में आप लोगों को वोट किया जाए, क्या किया आप लोगों ने, जवाब दीजिए।
जी देखिए, पहली बात तो ये जो ओबीसी वर्ग है ये हमेशा हमारे साथ रहा, अभी भी हमारे साथ है और इसकी आप कोई फिक्र ना करें। दूसरा क्या, ओबीसी वर्ग की जरूरतें क्या होती हैं? एक मिनट एक एक मिनट कोई बात नहीं,
सीट दो आती है हरियाणा में, इनके साथ रहा।
हम्म
आप फिक्र मत करें, इस बार आ जाएंगे सारी जितनी बची हुई हैं, आप कहीं के नहीं रहेंगे। पहली बात तो ये आ, कि देखिए जो ओबीसी वर्ग है और जो अगड़ी जाति के जो गरीब लोग होते हैं, उन सबकी जो समस्याएं हैं वो एक जैसी होती हैं।
हम्म
उन्हें क्या चाहिए? रहने के लिए घर चाहिए, अपने घर में दो समय का उनका ठीक से खाना बने और उनके बच्चों को रोजगार मिले जिसकी पूरी सुविधाएं हैं, और जो है सड़क जो हमारे जितने हालत है जैसे कॉलेज वगैरह में उनको एडमिशन्स मिले और जॉब की अपॉर्चुनिटीज मिले, स्किल डेवलपमेंट के लिए उनके पास इंस्टीट्यूशन हो, अगर वो हायर स्टडीज चाहते हैं मेडिकल इंजीनियरिंग उसके लिए उनके पास स्कॉलरशिप्स भी हों।
हम्म
तो हमारे पास अलग अलग जितनी भी योजनाएं हैं उसमें हर वर्ग के लिए, हर स्पेशली ओबीसी के लिए, उनके लिए सभी तरह की सुविधाएं हैं।
हम्म
इसलिए मैं आपसे बार बार एक ईज ऑफ लिविंग की बात कर रही हूँ, जिसका कि हमने स्टैंडर्ड भी इंप्रूव किया है।
चलिए आगे बढ़ेंगे, काफी लंबा आपने जवाब दिया। अत्रे साहब, आपकी पार्टी के सामने भी परेशानी जरूर रखेगी।
जी
जीटी रोड बेल्ट खुद बीजेपी के साथ जा चुका है, सिरसा के आसपास ही माना जाता है कि आपकी पार्टी का अस्तित्व मजबूत है। क्या ओबीसी को साथ ला पाना आप लोगों के लिए किसी तरह से कहीं भी सफल हो पाएंगे इसमें, या प्राथमिकताओं में नहीं है, एजेंडे में नहीं है?
देखिए, एक एक तो पहली बात ज्योति, जो आपने कहा जीटी रोड बेल्ट का जिक्र आपने किया, मानता हूं दो हज़ार चौदह का जो चुनाव हुआ था उस चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी ने हर वर्ग से जो वायदे किए थे उन वायदों की वजह से उनको वोट मिला और वो सत्ता में आ गए।
हम्म
लेकिन आज परिस्थिति आपको ही पता है बिल्कुल अलग है, वायदे पूरे नहीं हुए हैं और सब जो है वो नाराज है, हर वर्ग नाराज है।
हम पूरे कर रहे हैं जी
आप हर रोज इस पर चर्चा भी करते हैं।
जी,
राजीव जी ने एक बात कही थी कि ओबीसी के साथ इक्वल ट्रीटमेंट नहीं किया भाजपा ने और कांग्रेस ने। देखिए, मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ और कहूँगा, राजीव जी की बात बिल्कुल सही है।
आपसे बेहतर हो रहा है जी,
इक्वल ट्रीटमेंट के लिए कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे हरियाणा के संदर्भ में बात करता हूं, जननायक चौधरी देवीलाल जी ने पहली बार अपना प्रिंसिपल सेक्रेटरी
वो बहुत जरूरी है। हाँ,
हम्म
राम ईसर दास ओबीसी वर्ग से पहली बार हरियाणा में Chaudhary Devilal ji ने बनाया था।
पहली दफा, very that was a historical development.
Yes. और दूसरी चीज, गांव के स्तर पे अगर हम बात करें, जो बैकवर्ड क्लास है उनको नंबरदारी नहीं मिलती थी, ये भी हमने शुरू किया था कि बैकवर्ड क्लास की नंबरदारी होगी।
हम्म हम्म
ये होता है इक्विवेलेंट बिहेवियर, इक्विवेलेंट ट्रीटमेंट, जिससे कि उनको अपना आत्मविश्वास और उनको अपनी कॉन्फिडेंस बढ़ता है, उनकी भागीदारी बढ़ती है।
कॉन्फिडेंस बढ़े। बिल्कुल ये फैक्ट है। चौधरी देवीलाल की पूरी लाइफ ओबीसी के एम्पावरमेंट के लिए था।
तो ये एग्जैक्टली उन्होंने लगातार ये काम किया है और हम उन्हीं उन क्या कह रहे हो आप नीलम जी?
तो इन्होंने देवीलाल की लेगेसी को कहाँ बना के रखा? आपने दे, देवीलाल जी की लेगेसी को कहाँ बचा के रखा?
अरे तो आज तक हम कर क्या रहे हैं?
आपके आपके बजाय दलितों के तो पूरे गांव जले थे, पूरे के पूरे दलितों के गांव जले थे।
इंडियन नेशनल लोकदल देवी लाल जी का एक विचार है, ये मिशन है जननायक चौधरी देवीलाल
मायावती ने चिल्ला चिल्ला के बोला था कि यू पी के
नहीं
का।
एक छोटी
नहीं देखिए,
नीलम जी आप
सी डिस्ट्रिक्ट जैसा आपसे स्टेट नहीं
देवी
चिल्लाइए मत,
संभाला जाता।
देवीलाल जी की वजह से
चिल्ला चिल्लाइए मत, चिल्लाइए मत जी।
जी
देवीलाल जी की वजह से लालू प्रसाद यादव है, मुलायम सिंह यादव है और
हाँ, तो
एब्सोल्युटली
ओबीसी की जो लीडरशिप है बी जे पी में देवीलाल की बहुत बड़ी भूमिका है।
वही तो मैं कह रही हूँ, कहाँ चौधरी देवीलाल जी थे और कहाँ आज के टाइम में आपकी पार्टी
एब्सोल्युटली।
देवी
तो मैं
बची हुई है।
देवीलाल ने उनके लिए लड़ाई लड़ी।
उन्हें मायावती का हाथ
देवीलाल चौधरी चरण
यही मैं कह रहा हूं कि जो
पकड़ना पड़ रहा है।
सिंह ओबीसी नहीं रहते हुए उनको ओबीसी लोगों ने लीडर्स के रूप में एक्सेप्ट किया।
नहीं रहता
हाँ, देवीलाल जी का
ओबीसी को
एब्सोल्युटली, और यही
अपना था एक स्थान
ओबीसी
क्योंकि ये काम तीस
था,
ने किसी ब्राह्मण को क्यों नहीं एक्सेप्ट किया?
साल पहले उन्होंने शुरू कर दिया ना,
हाँ
क्योंकि उनको लगा उनको लगा कि चौधरी देवीलाल, चौधरी चरण सिंह हमारे
जिसकी आज चर्चा भारतीय जनता पार्टी के लोग करने लगे हुए हैं।
उनका स्थान था, लेकिन आज के टाइम में आपकी पार्टी क्या कर रही है?
दिल की बात करता है, हमारे साथ उठता बैठता है। तो देखिए चौधरी देवीलाल पे हम लोग सर्टिफिकेट देने के पोजीशन में नहीं है।
आप लोगों ने तो दलित एम एल ए की पिटाई की हुई है, ये आपका स्टैंड रह गया है।
चलिए आगे आगे हम बढ़ेंगे
जी
अब मैं एक चीज और कहूंगा, एक बात और पूरी करूंगा।
चर्चा में।
नीलम जी ने बार बार एक बात की, रोजगार सर पे छत।
हम्म हाँ
देखिए हैरानी होती है जब भारतीय जनता पार्टी के लोग अपने मुंह से बात निकालते हैं।
हाँ
एक दिन भी यहाँ पहले भी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता
जी
अतर साहब जल्दी थोड़ा दस सेकंड।
ई पी एफ ओ की रिपोर्ट का जिक्र कर रहे थे। राजीव जी ने भी उस वक्त बताया था कि उस रिपोर्ट के अंदर जो प्रोविडेंट फंड अकाउंट्स हैं उनका जिक्र है, जबकि प्रोविडेंट अकाउंट्स केवल सैलरीड आदमी का खुलता है, ऐसा कोई नियम नहीं है।
हम्म हम्म
बिजनेसमैन भी अपना पी एफ अकाउंट खुलवा सकता है, चाहे तो आप बैंक में खुलवा सकते हैं। उसमें फर्क ये होता है कि वहां पे एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का पैसा कटता है, यहाँ उसको खुद जमा करना होता है।
चलिए हम हम फिलहाल आगे बढ़ेंगे।
जी
राजेंद्र जादौन साहब।
उस फिगर को देकर भरमाने की कोशिश होती है जनता को कि हमने रोजगार पैदा कर दिया, जबकि हालात ये है रोजगार लगातार घट रहे हैं, ये रिपोर्ट है।
हम्म हम्म
रोजगार की अपॉर्चुनिटीज लगातार बढ़
रोजगार मिल नहीं रहे हैं, व्यापार
चलिए फिलहाल आगे
रही हैं,
करना मुश्किल
बढ़ेंगे।
लगातार
हो गया है,
राजेंद्र जादौन साहब,
बढ़ रही हैं। जी जी
हर वर्ग धरने प्रदर्शन पे बैठा हुआ है, ये सब दिखता नहीं है भारतीय जनता पार्टी को।
अभी कांग्रेस ने सम्मेलन बुलाया, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सम्मेलन को संबोधित किया और चुनाव के करीब जब जाएंगे उस वक्त पंचायती स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर भी कांग्रेस इस तरह से बातचीत करने वाली है, संपर्क करने वाली है ओबीसी वर्ग के लोगों के लिए। जरूरी हो गया है लगता है आपको कांग्रेस के लिए? जादौन साहब।
देखिए, हाँ, कांग्रेस के लिए लग रहा है कि सारे वर्ग जो है, जो प्रमुख जो उनके वोट बैंक थे वो सारे जो है बिखर चुके हैं और बंटवारा हो चुका है।
हम्म
और ओबीसी तो बहुत लंबे समय से बटा हुआ था, तमाम क्षेत्रीय दिग्गज जो है ओबीसी के पैदा हुए, उनको लगा कि कांग्रेस में उनको पूरा सम्मान नहीं मिल रहा।
हम्म
और एक जनरल वेलफेयर, कांग्रेस ने सबसे बड़ी गलतियां जो की हैं, जो दो बड़ी गलतियां हैं कि मंडल कमीशन का गठन कांग्रेस ने किया, लेकिन उसको लागू वी पी सिंह ने किया।
जी हम्म
कांग्रेस तो उसको लेके बैठी रही और उस पर धूल चढ़ती रही।
हम्म हम्म
ऐसे ही कांग्रेस ने दूसरी गलती जो की है, जिसमें बड़ा ओबीसी वर्ग भी है, स्वामीनाथन आयोग का गठन कर दिया और उसकी रिपोर्ट को पेंडिंग कर दिया।
Very true.
हम्म
अब यह है कि ये दो बड़ी गलतियां जो भारी भूल कांग्रेस की हैं, उनको भूल सुधार करने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म
और ये ओबीसी वर्ग इतना बटा हुआ है कि इतना आसान नहीं है जो राहुल गांधी प्रयास कर रहे हैं, लेकिन इतना आसान नहीं है उसको वापस लौटाना।
हम्म
और इन्होंने जो है कांग्रेस सरकार ने जो ओबीसी में देख लीजिए कि जाटों को जो रिजर्वेशन दिया वो इतना एफिशिएंट नहीं दिया कि सुप्रीम कोर्ट में वो फेल हो गया।
जी हम्म
तो आखिर में ये कहाँ कोई जनरल समुदाय को, जो ओबीसी का जो आम समुदाय, आम मतदाता है, उसको जोड़ना बड़ा मुश्किल काम है इनके लिए।
हम्म हम्म हम्म
मुझे नहीं लगता कि इतनी सफलता इनको आसान होगी।
हम्म बालमुकुंद शर्मा जी, इतना आसान नहीं रहेगा। और हरियाणा की भी बात कर लें, करीब से बीस से पच्चीस सीटों पर ओबीसी जो लोग हैं, जो समुदाय हैं, उनका असर है, तो वहां भी मुश्किल रहेगा आप लोगों के लिए।
नहीं, हरियाणा में तो मुश्किल है ही नहीं, ये तो आपने और आसान कर दिया मेरा सवाल। मैं तो पूरे देश पे तैयारी करता। अभी दो हज़ार चार में यू पी ए वन के टाइम हमारी सड़सठ सीटें आई थी कांग्रेस की, ये तो आपके सामने रिकॉर्ड है।
जी
और उसके बाद लगातार दस साल हम सत्ता में रहे हरियाणा में।
उसके बाद कितनी आई थी नेक्स्ट इलेक्शन में?
और जब से नहीं, मेरी सुनो तो जी, उन्नीस सौ मैं मैं बताता
नहीं वो भी बताओ ना साथ साथ, सड़सठ के बाद वो भी बताओ।
अचीवमेंट तो वो थी आपकी,
उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा निर्माण से लेकर आज तक बमुश्किल से आठ नौ साल ये सत्ता में रहे हैं, चार साल ये सत्ता में रहे हैं, बाकी तो कांग्रेस ही शासन में रहे
आप ही रहे मोस्ट ऑफ the time.
अरे यही तो
हैं।
अब बेड़ा गर्क तो
तो
दुर्भाग्य है देश और प्रदेश
यही आपने किया,
तो मैं पहले मेरी बात तो
का कि आप इतना लंबा
यही तो
सुनो जी,
सत्ता में रहे, आपने कुछ किया नहीं, दुर्भाग्य ये
हमारे देश का दुर्भाग्य था
आप मेरी बात तो सुनो जी।
है।
जी।
आज मैं अभी एक बता रहा हूँ आपको, आप ध्यान से सुन तो लो जी।
अभी फिलहाल जो स्थिति है,
दोबारा कौन आपको देगा?
आज आ, मैं एक
दक्षिण हरियाणा के आपके बड़े कद्दावर नेता राव साहब जा चुके हैं बीजेपी में, उसका आप लोगों को बहुत नकारात्मक असर भी पड़ा, नुकसान भी हुआ।
मैंने मैं देखिए
फिलहाल बीस से पच्चीस जो सीटें हैं वो कांग्रेस के लिए क्या मुश्किल रखेंगे या फिर नहीं?
मैं मैं मेरी बात
क्योंकि ये माना जाता है कि दस साल के हुड्डा साहब के शासनकाल के बाद आप लोग भी कहीं ना कहीं देशवाली बेल्ट में सिमट के रह गए हैं, जिसमें रोहतक, झज्जर और
नहीं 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 मैं जो बात
और दूसरे
सोनीपत की बात कर ली जाए।
मैं
नेता को ये खुद निकालने की तैयारी में
जी
जब जो बात
हुड्डा साहब को।
हाँ,
देखिए क्या होता है, कई बात क्या ना बात का ना दूर तक चली जाती है। मैं जो बात कह देता हूँ और बाई चांस की बात है कि वो चली जाती है।
बहुत दूर तक चली जाती है।
मैं आपको एक बात ये कहना चाहता हूँ, कांग्रेस इन चीज़ों की परवाह नहीं करती जो अत्री जी कह रहे हैं, उनको निकाल दिया, ये तो घूम के लोग चले जाते हैं आ जाते हैं।
हम्म
कांग्रेस इस तरह की पार्टी नहीं है, कांग्रेस लोगों के लिए काम करने वाली पार्टी है और हमने काम करके दिखाया है।
हम्म
एक आध बार सत्ता परिवर्तन बाई चांस जैसे बीजेपी आ गई, इनका तो कोई मतलब ही था, दो सीट आती थी हरियाणा में, एक भाग जाता था, इनका तो रिकॉर्ड था, इनके दो एम एल ए
बाय चांस कहीं के नहीं रहे थे आप, हर रोज कोई नया स्कैम होता था, रोज
सर, बाय चांस बहुमत से
आते थे।
नए स्कैम होते हैं, करप्शन की सारी लिमिट्स क्रॉस कर दी थी
कब आते हैं? बाय चांस बहुमत से कौन आता है?
मैं कह रहा हूं
आपने, इसलिए आपका ये
प्रचंड बहुमत के साथ पूरे
मैं कह रहा हूं
हाल हुआ है। आप इसे बाय चांस
ही देश में।
मैं मैं ये तो
कह रहे हैं, you deserve that treatment.
नहीं नहीं, बाई चांस नहीं,
हिंदुस्तान की
इस बार तो वो भी नहीं बचेंगी।
इसको बाई एक्सीडेंट कहो,
बाय एक्सीडेंट आप नहीं,
बाय एक्सीडेंट।
बाय एक्सीडेंट है ये।
ये भी एक्सीडेंट था, ये सोची समझी चालें होती थी।
ये तो अरे आप गाय गीता की बात करने वाले लोग तो मान लो, ये कहते हैं, ये हमारे यहाँ तो कहते हैं जी गंगा को तो आना था, भागीरथ का नाम होना था, बाई एक्सीडेंट लगा लो
आप लोगों के मिनिस्टर्स इन्वॉल्व थे, चिदम्बरम आज जेल, आपके राहुल गांधी खुद इस टाइम बेल पे हैं।
बालमुकुंद शर्मा जी,
आप, इनका तो है मामला
आप आपके
शर्मा जी
कुछ नहीं
आपके कर्मों ने इस
सर, आप कांग्रेस
हमारा।
स्टेज पे लेके आए
पर बात कर लीजिए, रिक्वेस्ट है आपसे,
हाँ जी, कांग्रेस कांग्रेस
जी,
कांग्रेस पर बात कर लीजिए, आप लोगों के लिए कितना मुश्किल रहेगा?
तो कांग्रेस तो चाहे राष्ट्रीय स्तर पर हो, कोई मुश्किल नहीं।
क्योंकि माना जाता है, फिलहाल जो मैंने कहा भी उसको दोहरा दूं कि हुड्डा साहब का जो आसपास का इलाका है वही कांग्रेस सिमट कर रह गई है।
ये दोनों मेरे अगल बगल बैठने वाले साथी हमारे मैडम जी, ये ना नहीं हुड्डा साहब तो कोई विषय नहीं इसमें।
विधायकों की संख्या की बात कर ली जाए, उनकी सीटों की बात कर ली जाए,
ये
वो है भी नहीं विषय के लायक
कांग्रेस ये है कि ओबीसी सीटों का जिक्र है सर, विषय भी ओबीसी ही है।
जी।
जी जी जी
तो दो हज़ार उन्नीस के लिए हरियाणा में ओबीसीओ को लुभा पाना, ओबीसी को लुभा पाना, रिझा पाना कितना मुश्किल या आसान रहेगा?
ये दहाई के दहाई के आंकड़े से नीचे रहेंगे दोनों दल जो मेरे अगल बगल बैठे हैं, सत्तर से ऊपर, अब ये दहाई के आंकड़े से नीचे हैं, इसलिए वो अंदाजा इनको लाना, ओबीसी लगाना है, जनरल कास्ट लगाना है, दलित लगाना है, इनको देखना है क्या हम करें।
जी हम्म
ये दहाई के आंकड़े से नीचे रहेंगे दोनों।
बाल मुकुंद जी के लिए एक शेर याद आ रहा है मुझे, जानते हैं हम हकीकत जन्नत की, दिल बहलाने को ख्याल अच्छा है।
ये बे, बे, ये मैं ये जनाब मैं तो ये कह रहा हूँ, मैंने
तो ये जो
खुशबू लेने दें
ये आपको बता दिया, ये आपको ब्रेकिंग news बनानी है तो इसको बेशक बना लेना, ये दोनों दहाई के आंकड़े से नीचे रहेंगे, मैं आपको बता देता हूँ।
ख्वाब दे रहे हो आप, ये अच्छे हैं। नहीं नहीं, ब्रेकिंग news तो वही बने, अभी ब्रेकिंग news तो भी आप दोगे
जी। देखिए
ये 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 दहाई के आंकड़े से नीचे, इसलिए हमें ज्यादा
थोड़ी देर में।
आप लोगों ने खुद ही कहा था ना, अब कांग्रेस का मुंडन थोड़ा बहुत तो दो हज़ार चौदह में हो ही गया था, तो जो थोड़ा बहुत बचा है वो दो हज़ार उन्नीस में पूरा हो जाएगा
चिंता करें। ओ ओबीसी कांग्रेस के साथ है, दलित कांग्रेस के साथ है, और जितने और जितने जितने
साहब एक बात बताओ, दलित कांग्रेस के साथ है, दलित
कहाँ साथ है राजीव रंजन रॉय जी?
जी
अध्यक्ष की तो पिटाई कर देते हैं आप, दलित
हाँ,
ये ये रास्ता ये रास्ता कांग्रेस के लिए
कैसे लग सकता है कांग्रेस के साथ?
और कोई एक्शन भी नहीं लेते, पिट गया तो पिट गया, उसके
हरियाणा में कितना मुश्किल रहेगा या
कांग्रेस हरियाणा
अरे
ये
बाकी बाकी पार्टियों के
आप दलित अधिवेशन
नहीं
लिए पिच कितनी आसान रखेगी या मुश्किल
बुला लेते हो पिटने
ये ये
रखेगी
के बाद।
ये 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 देखिए, हरियाणा में एक बात हमें माननी चाहिए कि ओबीसी को जो पॉलिटिकल रिस्पेक्ट जो दिया I N L D ने काफ़ी रिमार्केबल तरीके से दिया।
दोनों पार्टियों के लिए? हम्म
भारतीय जनता पार्टी चूंकि अभी सरकार में आई है इंडिपेंडेंट तरीके से, साथ में रहे हैं, तो इन्होंने भी देखो प्रयास किया है।
आएंगे नीलम जी। हम्म
लेकिन भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी के पास दो अपॉर्चुनिटी है।
प्रयास ने क्या बहुत अच्छे प्रयास किए हैं।
मुझे लगता है कि अभी कुछ दिन पहले मुझे जैसे अखबारों से पता चल रहा है कि साउथ हरियाणा में पिछले कई सालों से एक वहाँ के ओबीसी कम्युनिटी जो है, जिसको कि लोग यादव के नाम से जानते हैं, वो अहिर रेजिमेंट के लिए वहाँ मूवमेंट चला रखे हैं। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए वो एक अपॉर्चुनिटी है, उनकी डिमांड है और उनकी शिकायत भी है कि सरकार मेरी बात सुन नहीं रही है।
हम्म हम्म
दूसरा है, उनकी डिमांड ये भी है कि सरकार कांग्रेस की हो या चाहे भारतीय जनता पार्टी की हो, एक हमारी पुरानी बरसों की डिमांड है, एक यूनिवर्सिटी का नाम राव तुलाराम के नाम पर हो, तो वो मुझे लगता है कि वो भी एक अपॉर्चुनिटी है।
हम्म
देखिए, एक इमोशनल अटैचमेंट के द्वारा भी आप लोगों को अपने साथ जोड़ते हैं। देखिए, जहां तक एजुकेशन है, ये है, ये एक जनरल इश्यूज है। भारत सरकार, कोई भी सरकार कितना एजुकेशन गरीब लोगों को दे रही है वो गरीबों को हमसे ज़्यादा पता है।
हम्म हम्म
हमें यहाँ स्टूडियो में जितना पता नहीं है, हम उनको ज़्यादा पता है कि लोग झूठ बोल करके झूठ कमिट करते हैं। और हरियाणा में स्थिति तो यह है, अगर इनकी कमिटमेंट इतनी बढ़िया है ज्योति, तो आप ये बताइए कि आपके क्लास टेन ट्वेल्व में पचास से पचपन परसेंट बच्चे फेल क्यों करते हैं?
हम्म हाँ ठीक है, वो हम्म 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 हाँ, वो वो सवाल बनते ही हैं, वो सवाल बनते हैं।
आप आप बताइए, आपके गरीबों के प्रति कमिटमेंट क्या है? कुछ नहीं है, जीरो है। जब आपके बच्चे फेल करते हैं तो यहाँ, और कांग्रेस की जहां तक
जी ज्योति जी,
नीलम जी, दक्षिण हरियाणा को लेकर ही सवाल है आपसे एक।
बात है तो उसमें एक अपॉर्चुनिटी है।
राव साहब कई बार नाराज नजर आते हैं, बयान भी इस तरह के देते हैं, क्या वो मुश्किलें बढ़ा सकते हैं? क्योंकि कांग्रेस जिस वक्त छोड़ी गई उस वक्त कहा गया कि सम्मान नहीं मिलता, अब उनको लगता है कि बीजेपी में भी सम्मान नहीं मिलता।
नहीं जी, देखिए हमारी पार्टी में हमारी इंटरनल डेमोक्रेसी बहुत अच्छी है, जिसको जो भी विचार रखने होते हैं वो सामने खुलकर रखते हैं।
हम्म
तो इन विचारों से एक दूसरे की अगर कहीं पर भी कोई कमी रह जाती है तो वो सामने आती है और उनको उनको सुलझाया जाता है।
देखिए, संगठन के नियम तो ये है कि पार्टी प्लेटफॉर्म पे ही बात की जाए, मीडिया के सामने आकर मंच से कहा जाए।
नहीं पार्टी हाँ कोई बात नहीं है, वो हमारे यहाँ इस, इस तरह बोलने की आज़ादी है, ये कोई परिवारवाद नहीं है।
जी हम्म
हमारे यहाँ एक संगठन है, मजबूत संगठन है, सबको अपना अपना हक है जी।
ये अनुशासनहीनता नहीं, आजादी है। जी हाँ।
और दूसरी बात, अब भी जो बात कर रहे थे शिक्षा की, शिक्षा के स्तर की कि उनको पास नहीं करते।
हम्म
अब देखिए जो शिक्षा का स्तर है हमारे टेंथ का और प्लस टू का, वो किस वजह से है? पिछले कुछ सालों की जो हमारी गलत नीतियाँ थी कि सबको प्रमोट करते जाओ बिना किसी, जिस बच्चे को अपना नाम भी नहीं लिखना आता, ऐसे ऐसे बच्चों को एट्थ क्लास में कितने टीचर्स इस चीज़ की कंप्लेन करते हैं।
आर्यन साहब। हम्म हम्म
तो जो हमारा सिस्टम है कि बिना किसी चेक पोस्ट के जब बच्चे इतने आगे तक चले जाएंगे, जब टेंथ तक पहुंच जाते हैं, तब तक अगर उन्हें कुछ ना आता हो तो उसके बाद उनका क्या हाल होता है।
हम्म हम्म
तो ये चीज़ें जो हमें प्राइमरी लेवल पे ही मजबूत करनी है। तो हमारा जो शिक्षा का जो सिस्टम है उसको भी इम्प्रूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म
जो पुरानी पॉलिसीज हैं जो गलत थी उनमें भी चेंजेस लाए जाएंगे ताकि हमारे सिस्टम और ज़्यादा इम्प्रूव हो, हमारे बच्चे और ज़्यादा एफिशिएंट हो।
हम्म प्रवीण साहब, क्या ओबीसी के
देखिए पहले
जी
बीच ओबीसी के बीच बड़ा नेता कोई आपका है ऐसा जिसकी अपील हो इस वर्ग में?
देखिए, हमारे से हमारे पास तो ओबीसी के बहुत से नेता हैं।
हम्म
मैंने अभी बताया जिस तरह से रणबीर गंगवा जी हैं जो कि कुमार बिरादरी से हैं, बाकायदा राज्यसभा के अंदर हैं, राम कुमार कश्यप जी हैं जिनको राज्यसभा में हम ही लेके गए हैं।
हम्म आर शर्मा जी।
तो इस तरह से हमारे पास तो हर बिरादरी के बहुत इस तरह के नेता आपको मिलेंगे।
लेकिन एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है एजुकेशन के ऊपर अभी नीलम जी बात कर रही थी, इनको थोड़ा सा मुझे समझ नहीं आता कि वो कैसे समझेंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर एजुकेशन में सुधारिए, टीचर्स अपॉइंट कीजिए। स्कूलों में टीचर्स नहीं है, स्कूलों में बेंचेज नहीं है, और बेंच खरीदे जाते हैं तो उसमें घोटाला हो जाता है।
वेरी ट्रू।
इन्हीं के विधायक ने यह आरोप लगाया था,
एक मिनट एक मिनट,
नए पोस्ट क्रिएट नहीं हो रहे हैं
नई पोस्ट के।
इंफ्रास्ट्रक्चर और
अत्रे साहब
और अभी सुन लीजिए, अब नीलम जी जब आप बोल रहे थे मैं सुन रहा था ना, आपको शोर मचाना जरूरी होता है।
पॉलिसी दोनों साइड बाय साइड में चलते हैं। जी हाँ, जी हाँ, बोले
अभी इन्होंने इलेक्ट्रिफिकेशन पे थोड़ी देर पहले जिक्र किया था कि हम पूरे देश के अंदर हमने बिजली पहुंचा दी है।
जी।
एक तो सबसे बड़ा धोखा देखिए, इलेक्ट्रिफिकेशन की परिभाषा हालांकि कांग्रेस ने बिगाड़ी हुई है वो, कि अगर किसी गांव के स्कूल में बिजली आ गई और गांव के पंचायत घर में बिजली आ गई तो ये मान लिया जाएगा कि पूरे गांव में बिजली आ गई, जबकि
और इस पे मेरे मुझे भी एक मिनट चाहिएगा जी।
सर, घर
जी
तीन
में घर घर
जी नहीं,
करोड़ घर आज भी देश में ऐसे हैं
बिजली चली गई।
एक मिनट ज्योति, यहाँ
जहां पे बिजली नहीं है।
चलिए
ये एक बड़ा झूठ है भारतीय
यहीं पे सिर्फ एक सिर्फ एक
आप
जनता
मिनट, जो जस्ट
बोलिएगा जादून साहब, आपका आखिरी
पार्टी की तरफ से।
जस्ट वन सेकंड, मुझे सिर्फ एक एक मिनट दे दो इसके लिए जल्दी से।
कमेंट चर्चा में, आखिरी कमेंट जल्दी बोलिए, बोलिए मैडम।
जो इलेक्ट्रिफिकेशन है जो इस टाइम पूरे के पूरे गांव में जहाँ पे नहीं थे वो वहां पे पहुंच गई है अठारह हजार गांव में।
हम्म
अरे अठारह हजार गांव के अंदर चार साल में आपने कहा हमने बिजली पहुंचा दी, लेकिन आपको भूलना नहीं चाहिए मोदी जी ने लाल किले से उत्तर प्रदेश के उस गांव का नाम लिया जिसमें बिजली
एक मिनट एक मिनट, जिन जिनमें जिनमें पहले कभी नहीं थी, आज तक नहीं थी। दूसरी बात दूसरी बात दूसरी बात आप लोगों ने नारे दिए थे, ना रहेगा मीटर ना रहेगा रीडर। इन्होंने सरपंचों को
चलिए, ये
पहले से थी, वहां
ब्रेन वॉश किए हुए थे कि
अभी अभी
झूठ बोला गया प्रधानमंत्री
बिल मत दो।
समय
जी द्वारा।
हमने
दुख
समय हालांकि बचा
इतनी कोशिशों के
होता है जब देश के प्रधानमंत्री झूठ
नहीं है। जादौन
बाद सबसे बिल
बोलते हैं।
साहब, जादौन साहब इसी विषय पर आपका आखिरी आखिरी कमेंट इस चर्चा को लेकर जल्दी।
भरवाए हैं और जिन्होंने आज तक मीटर नहीं लगे उनके यहाँ भी मीटर लगाए जाएंगे। तो बिजली की व्यवस्था भी सुचारू है, तो बच्चे अच्छे से
नीलम जी मैडम रुकिए प्लीज,
अरे आपको नहीं
पढ़ेंगे जब लाइट होगी।
रुकिए प्लीज।
पता कि इस वक्त दो घंटे बिजली नहीं मिलती गांव के अंदर, आप नहीं
जी।
चलिए, सभी का शुक्रिया इस चर्चा में बने रहने के लिए।
जानते, आप सुचारू सुचारू कर रहे हैं।
चर्चा यही की कि जो ओबीसी का सम्मेलन बुलाया गया, संबोधित किया गया, उसको लेकर राहुल इस वर्ग को साधने में कितने कामयाब हो सकते हैं, क्या बीजेपी के लिए चुनौती बन सकते हैं?